हेलो, हाँ भाई बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब मस्ती होंगे। चलिएगा बच्चों, आज हम अपने पास में CLC द्वारा आयोजित जो डीटीएस है, Biochem DTS fully NCERT based, हमारे पास में ये 25 टेस्ट की एक सीरीज है जिसे Bio-Chem डीटीएस बोलते हैं। तो उसका अपने पास में पाँचवें नंबर का टेस्ट हम डिस्कस करेंगे जो मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी का है। एनसीईआरटी बेस्ड है, रैंक बूस्टर है। बच्चों अपने पास में देखिएगा, पहले क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास में, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, root hair developed from the region, मूल रोम किस क्षेत्र में निर्मित होते हैं? तो आपको पता है कि रूट के हमारे पास में चार ही रीजन होते हैं बच्चों अपने पास में। ये रूट कैप हो गया, मेरिस्टेमेटिक हो गया, इलोंगेशन और मैचुरेशन जोन। और आपको पता है कि मैचुरेशन जोन के अंदर हमारे पास में रूट हेयर पाए जाते हैं जो वाटर मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन करते हैं। तो answer will be first. Next question के बारे में अपन बात करते हैं बेटा, सेकंड क्वेश्चन देखेगा, which of the following is not the lateral branch of root, निम्न में से कौन सी मूल की पार्श्व शाखा नहीं है? तो आपको पता है कि जो अपने पास में मेन जो रूट निकलती है उसको अपन प्राइमरी रूट बोलते हैं, इससे पार्श्व शाखा निकलती है इसको सेकेंडरी, इससे पार्श्व शाखा निकलती है इसको क्या बोलते हैं, टर्सरी। तो प्राथमिक रूट जो है बेटा वो हमारे पास में पार्श्व शाखा नहीं है, तो आंसर will be 3। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं बच्चों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में है क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर थ्री आपको कह रहा है न्यूमेटोफोर आर सीन इन, श्वसनी मूल किसमें दिखाई देती है? तो बच्चों सिंपल सी बात है, अपने पास में जो दलदली पादप होते हैं, मोर्सली पादप होते हैं, राइजोफोरा, उसके अंदर अपने पास में क्या पाई जाती है भाई, श्वसनी रूटें पाई जाती है और ये रेस्पायरेशन का काम करती है, क्योंकि दलदल के अंदर अपने पास में ऑक्सीजन का एब्जॉर्प्शन डिफिकल्ट हो जाता है, तो रूट बाहर आ जाती है और ऑक्सीजन का एब्जॉर्प्शन करती है। क्लियर है बात? नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर हमारे पास में फोर जो है उसको देखते हैं। The edible part of the carrot is modified of, गाजर का खाने योग्य भाग किसका रूपांतरण है? बच्चों सिंपल सी बात है कि गाजर जो है वो मूल का रूपांतरण है, ये आप जानते हो, लेकिन एडवेंटेशियस है या टैप रूट? तो हम जानते हैं कि भाई गाजर जो है वो अपने पास में मूसला मूल का रूपांतरण है, टैप रूट का फूड स्टोरेज का मॉडिफिकेशन है, तो मूसला मूल आंसर चला जाएगा, तो answer will be four. Next question के बारे में अपन बात करते हैं। तो बच्चों अपने पास में नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा आता है, पांचवें नंबर का, क्या कह रहा है, which is incorrect about pneumatophore. Pneumatophore के बारे में सही क्या नहीं है? तो न्यूमेटोफोर, पहली बात तो आप ये जान लीजिए कि न्यूमेटोफोर अपने पास में एक तरह से प्लांट भी होता है और अपने पास में ये रूट भी होते हैं। तो न्यूमेटोफोर जो राइजोफोरा की रूट है, राइजोफोरा प्लांट की, उसके बारे में अपन बात कर रहे हैं। तो रूट के बारे में हम पूछेंगे, they are found in all aquatic plant, that is wrong, क्योंकि अपने पास में ये केवल दलदली क्षेत्र में उगने वाले मोस्टली एरिया में उगने वाले पादपों में प्रेजेंट होती है, सभी पादपों में नहीं प्रेजेंट होती है। तो ये हमारे पास में क्या हो गया, wrong statement. They are also known as respiratory root, बिल्कुल सही बात है, श्वसन का कार्य करती है तो रेस्पिरेटरी रूट कहलाती है। दे ग्रो वर्टिकली, ये भी बिल्कुल सही बात है क्योंकि ये रूट अपने पास में जमीन के बाहर आ जाती है, ये मान लो जमीन तो वर्टिकली ग्रोथ करती है। और they are present in Rhizophora, ये भी हमारे पास में सही बात है। तो पहला ही ऑप्शन रॉन्ग हो गया बेटा, तो आंसर हमारे पास में क्या हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं सिक्स नंबर की। तो सिक्स नंबर कह रहा है match each item in column first with one item in column second and choose your answer from the code given below. आपको अपने पास में दोनों स्तंभ मिलाने हैं और अपने पास में इनमें से जो आंसर सही है उसको चूज करना है। तो प्लांट प्रोपोगेट बाय मतलब अपने पास में किससे अपने पास में वेजिटेटिवली रिप्रोडक्शन करता है, ये प्लांट का पार्ट है, ये वेजिटेटिवली रिप्रोडक्शन किससे करता है। तो पहला ऑप्शन है बेटा पिस्टिया। पिस्टिया आपको पता है ऑफसेट स्टेम रखती है तो स्टेम से प्रोपोगेट करती है। दूसरा है एस्प्रेगस, एस्प्रेगस आपको पता है कि रूट से प्रोपोगेटेड करता है। और तीसरा है पत्थरचट्टा, ब्रायोफिलम। पत्थरचट्टा में अपने पास में आपको पता है कि कायिक कलिकाएं कहाँ उत्पन्न होती है, पत्तियों पर। तो अपने पास में आंसर जो बिल होगा वो फर्स्ट हो जाएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करेंगे, question number seven. The lateral branch with short internode and each node bearing rosette of leaf, तो अपने पास में and tuft of root is found in. देखो बेटा शॉर्ट इंटरनोड मतलब ऐसा हो गया और एवरी पर अपने पास में रोजेटी ऑफ लीफ है, ये ग्रुप है अपने पास में लीव्स का इस तरह से, और टफ ऑफ रूट मतलब ये रूट निकल रही है इस तरह से। तो ये बताओ पार्श्व शाखाएं होती हैं छोटे अंतर पर और प्रत्येक पड़ाव के ऊपर की तरफ छोटी पत्तियों का समूह और नीचे की तरफ मूलों का समूह उपस्थित होता है। इस प्रकार का तना किसमें उपस्थित होता है? तो इस प्रकार के तने की बात कर रहा है बेटा, तो आपको पता है ये पिस्टिया हमारे पास में एग्जाम्पल हो जाएगा। ऑफसेट स्टेम की बात कर रहा है, ऑफसेट स्टेम या तो पिस्टिया में होगा या आइकॉर्निया में होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में question number eight, when a shoot tip transform into a flower, ठीक है, जब एक तने का शीर्षस्थ भाग पुष्प में रूपांतरित होता है तो बच्चों सबसे पहली बात आती है इट इज ऑलवेज सोलेटरी, यह हमेशा एकल होता है। तो बिल्कुल सही बात है। सूट टिप भी जब भी सूट टिप साइमोस में अपने पास में होता है मॉडिफाइड अपने पास में, और जब भी सूट टिप मॉडिफाइड होगा तो वो हमेशा क्या होगा, एकल होगा, ठीक है। हम पुष्प हमेशा कम जीवन काल का होता है, इसका कोई मतलब नहीं है, इससे नेवर सॉलिटरी इससे भी कोई मतलब नहीं है, और लॉन्ग जीवन काल का होता है इससे भी कोई मतलब नहीं है। तो answer will be first. Next question के बारे में बात करते हैं नाइन। नाइन क्वेश्चन थोड़ा सा अपने पास में लैंग्वेज समझने का क्वेश्चन है बच्चों, लैंग्वेज अपने पास में इसमें मॉडिफाइड की गई है।
आपसे कहा गया है स्टेम, फिर स्टेम के चारों कैरेक्टर लिखे गए हैं। फिर कहा गया है find the character which can not be represent by any kinds of root, मतलब ऐसा कैरेक्टर आपको चूज करना है जो किसी भी रूट के द्वारा शो नहीं होता है, ठीक है। असेंडिंग पार्ट होता है, देखो बेटा रूट भी अपने पास में असेंडिंग पार्ट की तरह वर्क कर सकती है, जैसे न्यूमेटोफोर में वर्टिकली ग्रोथ कर सकती है, ठीक है। और अपने पास में develop from the plumule of embryo germinating seed, ये हमारे पास में विकसित होते हुए बीज के प्रांकुर से निर्मित होता है, that is important, क्योंकि रूट हमेशा रेडिकल से इंपॉर्टेंट निकलती है और शूट हमेशा किससे निकलता है बेटा, प्रांकुर से। इसका स्थान कभी भी चेंज नहीं हो सकता, तो ये कैरेक्टर कभी भी रूट शो कर ही नहीं सकती। तो हमारे पास में answer will be second. Next की बात करते हैं, perform function of storage of food. तो आपको पता है रूट भी टैप रूट फूड स्टोरेज करती है, स्टेम भी फूड स्टोरेज करता है पटेटो वगैरह में। नेक्स्ट है बियर बड्स। तो आपको पता है कि भाई बड्स तो हमारे पास में प्रेजेंट होती है, स्टेम का तो मेन कैरेक्टर ही है, लेकिन एक्सेप्शनली कुछ जो अपने पास में बड होती है वो शीशम वगैरह में प्रेजेंट होती है, जिससे अपन डलबर्जी या शीशो वगैरह बोलते हैं, तो उसमें अपने पास में क्या होती है, बड प्रेजेंट होती है। तो बड अपने पास में यूनिक कैरेक्टर नहीं है, तो स्टेम का यूनिक कैरेक्टर एक ही है कि ये कहाँ से डेवलप होता है, प्यूम्यूल से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात कर लेते हैं बच्चों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में question number ten, leaf base is swell to form pulvinus in. NCERT की लाइन है, फूला हुआ पर्णाधार पर्णवृंतलप उपस्थित होता है। तो बच्चों ये सम लेग्यूम प्लांट में उपस्थित होता है, तो ये लिखा हुआ है direct some legume plant. Next की बात करते हैं, तो नेक्स्ट देखिएगा इलेवन नंबर क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, find the incorrect statement about the अपने पास में लीफ। लीफ के बारे में अपने को गलत कथन का चयन करना है, सही का नहीं गलत का, ठीक है। Arrange in acropetal manner, acropetal का मतलब होता है कि भाई अपने पास में पुरानी नीचे और नई लीव्स हमारे पास में क्या होंगी, ऊपर आएंगी, तो ये हमारे पास में इसी मैनर में अरेंज होती है, that is right, ठीक है। अगर अभिसारी क्रम में उपस्थित होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट वेजिटेटिव नहीं सॉरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन नहीं भाई, ये वेजिटेटिव ऑर्गन होती है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होती ही नहीं है, फ्लोरल पार्ट नहीं होता है। तो हमारे पास में हाँ मॉडिफाइड जरूर होती है पर उसका कोई मतलब नहीं है। तो हमारे पास में ये एक वेजिटेटिव अपने पास में ऑर्गन होती है, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। इंपॉर्टेंट इन फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण में उपयोगी होती है, सही बात है। A typical leaf has three main part, leaf base, petiole and lamina.
ठीक है, ये प्रारूपिक पत्ती के तीन भाग होते हैं, पर्णाधार, पर्णवृंत और पर्णफलक। ये एनसीईआरटी की पहली ही लाइन है लीफ में लिखी हुई, तो हमारे पास में इस तरह से ये हो जाएगा। तो इसका आंसर will be अपने पास में सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह हमें क्या कह रहा है, phyllode the green expand photosynthetic petiole is present in. देखो बेटा, फिलोइड जो है एनसीईआरटी में शायद करेक्टराइज नहीं किया हुआ, तो हरे दीर्घीकृत प्रकाश संश्लेषित पर्णवृंत उपस्थित होता है, डायरेक्ट लिखा हुआ है, तो हमने ब्रैकेट में लिख दिया। ये इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है कि भाई ये क्या कहलाता है, फिलोइड कहलाता है। तो ये किसमें होता है, ऑस्ट्रेलियन अकेसिया में होता है। क्लियर है। नेक्स्ट के बारे में अपन बात करते हैं, क्योंकि ये डेजर्ट का अपने पास में क्या है बेटा, एक एडेप्टेशन है। Question number thirteen, simple leaf. ठीक है, सिंपल लीफ के बारे में अपन बात करते हैं तो अपने पास में they have any insertion, simple leaf कटाव दर्शाती है, ये अपने पास में क्या है, रॉन्ग है, क्योंकि सिंपल लीफ कटाव तो दर्शाती है पर कई पूरी हर सिंपल लीफ कटाव अपने पास में दर्शाती नहीं है। ठीक है, ऑलवेज इंटैक्ट लेमिना, हमेशा पर्णफलक रखती है। कोई भी अपने पास में लीफ हो तो उसके अंदर हमेशा क्या होगा बेटा, एक लेमिना पर्णफलक उपस्थित होगा। ठीक है, नेक्स्ट है insertion of the lamina reach on midrib. ये कंपाउंड लीफ की खास बात है कि उसके अंदर जैसे मान लो ये कंपाउंड लीफ है तो ये इंसेशन जो है ये कहाँ तक पहुँचते हैं, मिडरिब तक, जबकि ये सिंपल लीफ की बात है तो इसमें कटाव प्रेजेंट हो सकते हैं ये, लेकिन ये मिडरिब तक रहते जाएँगे नहीं। ठीक है, तो एंटायर लेमिना, लेमिना एंटायर होता है, पूर्ण फलक होता है, when insertion do not reach to midrib. तो आंसर अपने पास में सीधा सा आएगा कि भाई इंटायर पूर्ण फलक होता है, लेकिन अपने पास इंसेशन मिडरिब तक नहीं पहुँच सकते, तो इसका मतलब प्रेजेंट हो सकते हैं। ठीक है, तो answer will be four. Next question के बारे में अपन बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास में आता है बेटा फोर्टीन। सिंपल सा क्वेश्चन है, फाइलोटैक्सी क्या है। कई बार अपने पास में ऐसे सिंपल क्वेश्चन आ जाते हैं, तो pattern of arrangement on leaf on the stem और ब्रांच। कई बार क्या होता है बच्चों, यहाँ पर ब्रांच नहीं देगा ऑप्शन, तो अपने पास में अगले ऑप्शन में स्टेम और ब्रांच दोनों डाल देगा। तो ब्रांच पे हो या स्टेम पर, लीफ का अरेंजमेंट क्या कहलाता है, फाइलोटैक्सी कहलाता है। नेक्स्ट अपने पास में क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं फोर्टीन के बारे में, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमें क्या कहता है, which of the following is not an example of alternate phyllotaxy. निम्न में से कौन सा एकांतरित पर्ण विन्यास का उदाहरण नहीं है। तो बच्चों आप जानते हो एकांतरित पर्ण विन्यास मतलब एक नोड पर एक ही लीफ हमारे पास में निकल करके आती है, तो इसको एकांतरित बोलते हैं। चाइना रोज, मस्टर्ड, सनफ्लावर इसके एग्जाम्पल है, कैलाट्रोपस नहीं है, तो हमारे पास में आंसर चला जाएगा फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है, the cymose type of inflorescence, सैसिमाक्सी प्रकार का पुष्पक्रम। सैसिमा मतलब जिसकी सीमा क्या हो, निश्चित हो, उसको अपन क्या बोलेंगे बेटा, ससीमाक्षी बोलेंगे। और अपने पास में सीमा निश्चित है, इसका मतलब हमेशा जो फ्लावर है वो लास्ट फ्लावर कहाँ पर आएगा, टॉप पर। इसके बाद में इसकी ग्रोथ रुक जाएगी, तो ग्रोथ अपने पास में लिमिटेड होगी और नए फ्लावर नीचे आएंगे, तो इस ऑर्डर को अपन क्या बोलेंगे, बेसिपिटल ऑर्डर बोलेंगे। तो growth is limited and the flower are born in basipetal succession, basipetal तलाभिसारी क्रम में लगे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं बेटा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आता है क्वेश्चन नंबर 17। क्या कह रहा है, cymose inflorescence is present in. Cymose inflorescence की बात करें बेटा तो ये अपने पास में सोलेनेसी फैमिली में जनरली प्रेजेंट होता है, तो सोलेनम, अ, इसका एग्जाम्पल हमारे पास में चला जाएगा जिसके अंदर ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अ, बात करते हैं। क्वेश्चन अपने पास में क्या है, फ्लावर is. आपको पता है फ्लावर जो है अपने पास में मॉडिफाइड स्टेम है जिसमें अपने पास में नोड और इंटरनोड शॉर्ट होते हैं पर ये प्रेजेंट होते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल, यहाँ से लीफ निकलते हैं लेटरली और ये हमारे पास में फ्लोरल पार्ट बनाते हैं, तो अपने पास में क्या हो गया, मॉडिफाइड सूट हो गया। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। 19 क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, a floral meristem find the odd one, ठीक है। तो फ्लोरल मेरिस्टेम के बारे में अपने पास में बात करनी है, पुष्पीय विभज्योतक के बारे में विषम को पहचानिए। पहला देखो पुष्पीय विभज्योतक, विभज्योतक है क्योंकि मेरिस्टेमेटिक पार्ट है। Apex produce different kind of floral appendages, शीर्षस्थ भाग पुष्प के अलग-अलग भागों का निर्माण करता है। बिल्कुल सही बात है, मैंने अभी आपको इससे पीछे वाले क्वेश्चन में बताया था कि ये मान लो अपने पास में यहाँ से अलग-अलग भाग, ये सेपल्स हो गए, पेटल्स हो गए, स्टेमन हो गए और ये खुद क्या बन गई, कार्पल बन गई, ठीक है। तो इनका निर्माण करता है, पार्श्व में उपस्थित होता है, लेटरली उपस्थित होते हैं, सही है। पर ये गलत बात है कि ठीक है, इसमें कह रहा है क्रमागत प्रवसंधियां अनुपस्थित होते हैं, सक्सेसिव नोड not present, नहीं भाई प्रेजेंट होती है, नोड क्या होती है, प्रेजेंट होती है। अभी ये देखो ये नोड ही तो है जहां से लीफ अराइज हो रही है, ठीक है। When a shoot tip transform into a flower is always solitary, ये अभी अभी अपने पास में बात हुई है कि भाई ये हमेशा कैसा होता है, सोलेटरी। तो answer will be third. Next question के बारे में अपन बात करते हैं बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आता है इनफ्लोरेंसेस के बारे में ये क्वेश्चन है और इसमें कह रहा है पुष्पक्रम, ठीक है। अब पुष्पक्रम जो होता है आपको पता है कि भाई, अ, किसका अरेंजमेंट है, पुष्पों का अरेंजमेंट है, किसके ऊपर अरेंजमेंट है, फ्लोरल एक्सिस के ऊपर, ठीक है। पुष्पीय अक्ष के ऊपर पुष्पों का अरेंजमेंट, पुष्पों की व्यवस्था क्या कहलाता है, पुष्पक्रम कहलाता है। बच्चों अपने पास में पुष्पीय वृंत पर नहीं है, ठीक है, और प्रसंधियों पर, ये तो पत्तियों से तो कोई लेना देना नहीं है, ये दोनों ऑप्शन किसी को कंफ्यूज कर सकते हैं। तो अपने पास में कहां पर अरेंजमेंट है, फ्लोरल एक्सिस पर। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं बच्चों, तो अपने पास में कोकोनट के बारे में क्वेश्चन है। कोकोनट फ्रूट is a, नारियल का फल है। तो आप जानते हो कि नारियल का फल मोनोकॉर्पलरी, अ, कार्पलरी ओवरी से डेवलप होता है। तो ये हमारे पास में कैसा फ्रूट हो गया बेटा, ड्रूप फ्रूट हो गया, अष्टी फल हो गया, ठीक है। तो ये हमारे पास में ड्रूप फ्रूट हो गया। नेक्स्ट की बात अपन कर लेते हैं। तो नेक्स्ट देखिएगा 22 नंबर क्वेश्चन हमारे पास में क्या कह रहा है, which one of the following statement is correct, निम्न में से कौन सा एक कथन सही है, ठीक है। पहला है the seed in grasses is non endospermic. बच्चों ग्रास जो है वो अपने पास में कैसी है, मोनोकोट, और मोनोकोट के जनरली सीड हमारे पास में कैसे होते हैं, एंडोस्पर्मिक। तो आंसर will be wrong, ये तो हमारे पास में रॉन्ग हो गया। आम एक पार्थेनोकार्पिक फ्रूट है, अपने पास में mango is a parthenocarpic fruit, नहीं भाई ये ड्रूप फ्रूट है, ट्रू फ्रूट है। पार्थेनोकार्पिक फ्रूट जो होते हैं वो अपने पास में विदाउट फर्टिलाइजेशन डायरेक्ट डेवलप होते हैं, तो that is wrong, अपने पास में ये भी रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट है a proteinous aleurone layer is present in maize grain, ठीक है। तो आपको पता है कि मक्का के बीजों के अंदर प्रोटीन की परत एल्यूरोन उपस्थित होती है। आपको पता है एल्यूरोप्लास्ट जो एक प्लास्टिड का टाइप होता है वो एल्यूरोन लेयर में सबसे ज्यादा पाया जाता है और वो प्रोटीन स्टोर करता है, तो answer will be third. Next कह रहा है the sterile pistil is called staminode, नहीं भाई स्ट्राइल जो अपने पास में, अ, स्टेमन होते हैं वो क्या कहलाते हैं, स्टेमिनोइड कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात कर लेते हैं 22 के बाद में नेक्स्ट अपने पास में 23। बच्चों ये क्वेश्चन भी एनसीईआरटी से लिया गया है। एनसीईआरटी में जब आप ड्रूप फ्रूट पढ़ते हो तो उसकी लास्ट की लाइन में लिखा हुआ है कि मीजोकार्प जो होती है वो फाइब्रस होती है, तो वहां से ये क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है। कोकोनट रस्क फाइबर कोयर जिसको बोलते हैं of commercial of is extract from नारियल के धागे जो व्यापारिक क्षेत्र में उपयोगी होते हैं, किससे निकाले जाते हैं, तो that is modification of mesocarp, ठीक है भाई, इंपॉर्टेंट है इसलिए अपने पास में इसको डाला। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है, the characteristic feature of flowering plant is, पुष्पीय पादपों का अभिलाक्षणिक गुण है। बच्चों ये भी एनसीईआरटी की लाइन है। और पुष्पीय पादपों फ्लावरिंग प्लांट जिसे अपन एंजियोस्पर्म बोलते हैं, एंजियोस्पर्म का अभिलाक्षणिक गुण आपसे पूछा है, तो एंजियोस्पर्म का अपने पास में अभिलाक्षणिक गुण है फ्रूट का बनना, क्योंकि आपको पता है ओवरी जो होती है वो आफ्टर फर्टिलाइजेशन किस में चेंज होती है बेटा, फ्रूट में चेंज होती है। तो answer will be first.
नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर अपने पास में कौन सा है, 25। 25 question, match the column first with column second and choose correct answer. Column first को आपको कॉलम सेकंड से मिलाना है और सही को चूज करना है। कोलेराइजा, जिसको आप बोलते हो मूलांकुर चोल, तो मूलांकुर चोल जो होता है ये रेडिकल के अपने पास में नीचे की तरफ उपस्थित होता है। फिर अपने पास में फूड स्टोरिंग टिश्यू, आपको पता है कि फूड स्टोर करने का काम एंडोस्पर्म का होता है, चाहे कहीं पर भी हो, अपने पास में विकसित होते हुए बीजों को फूड प्रोवाइड करवाता है। पार्थेनोकार्पिक फ्रूट, ऐसे फ्रूट जो विदाउट फर्टिलाइजेशन हमारे पास में डेवलप होते हैं, जिसमें अपने पास में जनरली क्या नहीं होता है, सीड नहीं होता है, तो वो हमारे पास में ग्रेप्स वगैरह आ जाते हैं, ठीक है। Single seeded fruit developing from monocarpellary superior ovary, तो मैंगो जो है वो आपको पता है ये ड्रूप फ्रूट की डेफिनेशन है, और ये यहाँ पर डाला भी इसलिए गया है क्योंकि ड्रूप फ्रूट आपको अच्छे से याद हो जाए कि भाई किससे डेवलप होता है। मेम्ब्रेनस सीड कोट जो होता है ये मोनोकोट में होता है, तो मेज वगैरह वीट वगैरह जो मोनोकोट होते हैं उसके अंदर आता है। तो अब हम इसको मैच कर लेते हैं बेटा। तो ए में अपने पास में 4 है, बी में फिफ्थ है, तो ए में 4, बी में फिफ्थ, सी में फर्स्ट और डी में अपने पास में सेकंड, तो answer will be 4। Next question के अंदर हम बात करते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 26 हमें क्या कहता है बेटा, तो देखिएगा the monocotyledon seed the outer covering of endosperm separated the embryo by a proteinous layer called as, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक बीजपत्री बीज के भ्रूण पोष के चारों ओर उपस्थित प्रोटीन की बाह्य परत जो भ्रूण को किससे अलग करती है बेटा, भ्रूण पोष से। ये डायग्राम से आपका क्वेश्चन लिया गया है। ये हमारे पास में आपने मोनोकोट का डायग्राम देखा होगा, ये हमारे पास में भ्रूण होता है, ये अपने पास में एंडोस्पर्म होता है, और एंडोस्पर्म के चारों तरफ एक प्रोटीन की लेयर होती है जिसको आप क्या बोलते हो, एल्यूरोन लेयर। तो एल्यूरोन लेयर का एक काम ये भी हो जाता है, कई बार क्वेश्चन में इसको थोड़ा सा दे सकता है कि भाई एल्यूरोन लेयर का काम प्रोटीन स्टोर तो हो गया, एंडोस्पर्म का पार्ट भी हो गया, और एक काम ये हो गया कि ये भ्रूण को भ्रूणपोष से अलग करती है, endosperm separated the embryo. Clear है बेटा? तो ये कौन सी लेयर हो गई, एल्यूरोन लेयर। बहुत अच्छी बात है, ये अपने पास में इंफॉर्मेटिव चीज है, तो याद रखना। नेक्स्ट अपने पास में है क्वेश्चन नंबर 27, कह रहा है the given floral diagram can be, पुष्प चित्र किसको दर्शाता है? आपको पता है चार कैल, कैलिक्स है, चार कोरोला है और अपने पास में फोर, अ, प्लस टू वाली कंडीशन हमारे पास में स्टेमन की है और गाइनोसियम है जो अपने पास में आभासी सेप्टा द्वारा चीजें रेप्लम द्वारा डिवाइड हुई है। तो इसका मतलब ये चार चार की कंडीशन है। टेट्रामेरस कंडीशन जनरली कौन सी फैमिली में मिलती है? मस्टर्ड फैमिली में। तो answer will be four. Next question के बारे में अपन बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, the given floral formula. तो के टू प्लस टू मतलब कैलिक्स दो है और दो, दो बाहर है दो अंदर, कोरोला चार है चारों एक साथ है, एंड्रोसियम जो है दो बाहर है चार अंदर है, गाइनोसियम दो है, सुपीरियर ओवरी है। तो अपने पास में किसके अंदर ये कंडीशन देखने को मिलती है? तो ये भी फ्लोरल फॉर्मूला हमारे पास में किसका है? ब्रेसिकेसी का है। तो अपने पास में ब्रेसिका आंसर चला जाएगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। जी गाइनोसियम के अपने पास में नीचे और गाइनोसियम के ऊपर अपने पास में, अ, कंडीशन है। जी, अ, जो है अपने पास में उस किसको इंडिकेट करती है? तो गाइनोसियम के नीचे जब अपने पास में लाइन होती है बेटा, तो इसका मतलब अपने पास में ओवरी जो है वो क्या है? सुपीरियर ओवरी है। ठीक है, ओवरी सुपीरियर आपको पता है बच्चों केसीए, ठीक है, केसीए की पोजीशन के आधार पर हम देखते हैं तो ओवरी सुपीरियर होती है, तो ये ओवरी हमारे पास में सुपीरियर हो गई, तो केसीए क्या होते हैं बेटा? नीचे होते हैं। ठीक है, तो अपने पास में ये क्या हो गया ए, ये क्या हो गया सी, ये क्या हो गया ए और ये ओवरी। तो ओवरी सुपीरियर, केसीए इंफीरियर, इसका मतलब अपने पास में केसीए नीचे है तो इसका मतलब हाइपोगाइनस कंडीशन होगी। तो ये कंडीशन कैसी होगी? हाइपोगाइनस, और इसमें ओवरी कैसी हो गई? सुपीरियर। ठीक है, तो ये तो हमारे पास में रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट। तो सुपीरियर ओवरी और इंफीरियर ओवरी, जी के ऊपर अपने पास में लाइन आती है तो इसका मतलब ओवरी जो है वो इंफीरियर है, केसीए जो है वो क्या हो जाएगी? सुपीरियर हो जाएगी। ठीक है, तो इंफीरियर ओवरी और सुपीरियर ओवरी। नेक्स्ट की बात अपन करते हैं बच्चों, थर्टी क्वेश्चन, थर्टी नंबर क्वेश्चन कह रहा है which of the following is not vegetative character to describe a plant. निम्न में से कौन सा पादप का कायिक लक्षण नहीं है? तो बेटा आपको पता है कि भाई पुष्पक्रम जो है वो हमारे पास में कायिक लक्षण नहीं है, वो जन्निक लक्षण से संबंधित होता है और इसलिए हमारे पास में आंसर क्या हो जाएगा? फोर। क्लासिफिकेशन में बहुत यूज आता है। नेक्स्ट आपसे पूछा है बेटा कि in floral formula of mustard the symmetry is represented by, तो आपको पता है कि सरसों के पुष्प सूत्र में ये सिमेट्री होती है और ये निशान होता है वो किसका होता है बेटा? त्रिज्या सममित का। तो त्रिज्या सममित अपने पास में क्या होती है? सिमेट्री इसके अंदर उपस्थित होती है। क्लियर है? तो बेटा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में क्या आता है, which of the following is not a correct floral character of the member of family Solanaceae. ठीक है, निम्न में से कौन सा सोलेनेसी कुल के सदस्यों का पुष्पीय लक्षण नहीं है? तो देखिएगा बेटा, फ्लावर जाइगोमॉर्फिक नहीं भाई, ये पहला ही रॉन्ग हो जाता है, क्योंकि उनके फ्लावर कैसे होते हैं, एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं सोलेनेसी के फ्लावर। कैलिक्स और कोरोला दोनों का पुष्प दल विन्यास सेम होता है, वोल्वेट एस्टिवेशन होता है। अब अपने पास में स्टेमन की बात करें तो कंडीशन एपिपेटलस होती है बेटा, दल लग्नी कंडीशन हमारे पास में होती है। कोरोला जो होती है उससे अपने पास में क्या जुड़े होते हैं, पुंकेसर जुड़े होते हैं। ठीक है, फ्रूट्स, बेरी और कैप्सूल एनसीईआरटी की लाइन है, ये भी होते हैं, तो answer will be first. Next character के बारे में अपन बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में डाई फ्लोरल फॉर्मूला का है कि the given floral formula describe, दिया गया पुष्प स्तर निर्धारित करता है, किसको डिस्क्राइब करता है? तो आपको पता है कि अपने पास में ट्राइमेरस कंडीशन है, त्रितयी कंडीशन है, और त्रितयी कंडीशन एक ही फैमिली में होती है, और वो फैमिली हमारे पास में कौन सी होती है बेटा, लिलिएसी फैमिली। तो ये हमारे पास में लिलिएसी फैमिली का फॉर्मूला है, और लिलिएसी फैमिली का मेंबर है एस्पैरेगस। ठीक है, तो एस्पैरेगस के अंदर ये कंडीशन हमें देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात कर लेते हैं। तो keel is the characteristic of the flower of नोतक, किस प्रकार के पुष्पों का अभिलक्षण है? आपको पता है ये इस फैमिली का अपने पास में फाबेसी जो फैमिली होता है उसका डिस्क्राइब कैरेक्टर है। ठीक है, क्या नोतक, क्योंकि भाई इसके अंदर अपने पास में सेल्फ पोलिनेशन के गुण भी प्रेजेंट होते हैं, तो ये किस में हो गया, बीन में। स्टैंडर्ड होता है, दो विंग्स होते हैं और एक को अपन बोलते हैं कील। ये हो गया स्टैंडर्ड, ये दो विंग्स और इसको अपन क्या बोलेंगे, कील। ठीक है, ध्वजक विन्यास अपने पास में इसको हम बोल सकते हैं, तो ये हमारे पास में देखने को मिलता है सेम में। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर 35 क्या कह रहा है, पेंटामेरस एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर। ठीक है, पेंटामेरस होने चाहिए, एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर होने चाहिए, bicarpellary ovary with oblique septa and fruit as a capsule और berry are characteristic feature of. देखो बेटा, पेंटामेरस कंडीशन है और त्रिज्या सम्मित अपने पास में क्या है, पुष्प है, और द्विअंडपी अंडाशय है वो भी ऑब्लिक सेप्टा। तो ऑब्लिक सेप्टा जो है वो हमारे पास में किस में बनता है, सोलेनेसी फैमिली में बनता है। तो आंसर जो जाएगा वो क्या जाएगा बेटा, सोलेनेसी फैमिली। नेक्स्ट के बारे में अपन बात करते हैं 36 के बारे में। 36 अच्छा क्वेश्चन है, मैच the column first से कॉलम सेकंड को अपने पास में मिलान करना है, जो सही है उसको सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले ग्राम, सेम, मूंग, सोयाबीन। तो ग्राम, सेम, मूंग, सोयाबीन जो है बेटा वो पल्सेज हैं, दालें हैं, तो अपने पास में ये हो गया।
सोयाबीन और ग्राउंड नट से हम ऑयल निकालते हैं, तो ये हमारे पास में क्या हो जाएगा, खाने योग्य तेल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा। इंडिगोफोरा जो है वो हमारे पास में क्या है बेटा, डाई है, तो जिसको डाई अपन रंजक बोलते हैं, तो फिफ्थ हो जाएगा। सन हेम्प, सन हेम्प एक अपने पास में रेशे प्रदान करने वाली स्पीसीज होती है, और तो अपने पास में इससे क्या प्राप्त होते हैं बेटा, फाइबर, जिसके अपने पास में फ्लोएम फाइबर प्राप्त होते हैं, और इनको हम कमर्शियली बहुत ज्यादा यूज में लिए जाते थे पहले के जमाने में, चारपाई वगैरह बनाने में, ठीक है। सेसबेनिया ट्राइफोलियम जो है ये फोडर है, चारा है, जो अपने पास में पशुओं के लिए उगाया जाता है। ल्यूपिन और स्वीट पी है, ऑर्नामेंटल है बेटा, सजावटी पुष्प पादप है, और मुलेठी जो है ये मेडिसिन में हमारे पास में काम में ली जाती है। क्लियर है बच्चों? तो ये हमारे पास में एनसीईआरटी के पूरे के पूरे सोलेनेसी के एग्जाम्पल हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आएगा सैंतीस नंबर, और सैंतीस नंबर आपको कह रहा है कि which of the following is not member of Liliaceae, कि लिलिएसी का कौन मेंबर नहीं है, ठीक है। अब लिलिएसी में आपको पता है ट्यूलिप है, ग्लोरेसिया है, एलोई है और कोल्चिसम है, ठीक है, और एस्प्रागस है। तो इसका मतलब ये अपने पास में लिलिएसी का मेंबर है। पाइसम जो है ये पाइसम सेटाइवम जिसे अपन मटर वगैरह बोलते हैं, तो ये हमारे पास में लिलिएसी का मेंबर नहीं है, तो answer will be third. Next question के बारे में बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 38, which of the following vegetative character not is not associated with Fabaceae, ठीक है। तो निम्न में से कौन सा फाबेसी से संबंधित नहीं है? तो देखो बेटा ये बहुत अ, अपने पास में जो वेजिटेटिव कैरेक्टर है पूरे के पूरे ले लिए गए हैं फैमिली के। ट्री, सब और हर्ब फाबेसी में तीनों पाए जाते हैं। ट्री भी आते हैं जो बड़े बड़े होते हैं, मंजिले आकार के होते हैं, वो सब भी आते हैं, और छोटे आकार के हर्ब भी आते हैं। इरेक्टेड और क्लाइमर सहारा प्रदान करके चढ़ने वाले और सीधे खड़े, वो दोनों तरह के स्टेम उसके अंदर होते हैं। Alternate and pinnately compound leaf, तो ये भी हमारे पास में फाइलोटैक्सी होती है, अल्टरनेट होती है, और संयुक्त पिच्छाकार अपने पास में पत्ती इनके अंदर होती है। एक्स स्टिपुलेट लीफ नहीं होती है, स्टिप्यूल इसके अंदर अपने पास में उपस्थित होता है। अनुपर्ण पर्ण में अपने पास में कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है, ये प्रेजेंट ही होती है, हर कक्ष की कलिका में वो अपने पास में उपस्थित होता है। तो ये हमारे पास में आंसर क्या हो जाएगा, रॉन्ग, तो फोर्थ आंसर रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं बेटा, the aestivation The aestivation found in corolla of Fabaceae, ठीक है, फाबेसी फैमिली के कोरोला के अंदर अपने पास में किस प्रकार का एस्टिवेशन होगा? तो फाबेसी फैमिली के कोरो, कोरोला और कैलिक्स में दोनों में अलग-अलग एस्टिवेशन होता है। तो बच्चों अपने पास में कोरोला में एस्टिवेशन जो होता है ये होता है ध्वजक वाला, जिसे अपन वैक्सिलरी एस्टिवेशन बोलते हैं। तो answer will be first. Next के बारे में अपन बात करते हैं बेटा, तो अपने पास में 40 आता है, फाइंड the mismatch, निम्न में से गलत मिलान को छाटिए। तो डाई इंडिगोफोरा बिल्कुल सही बात है, फाइब्रस सनहेम से होता है, फोडर जो होता है वो ट्राइफोलियम है, और अपने पास में खाने योग्य जो है बच्चों, खाने योग्य जो है, एक मिनट, ठीक है, खाने योग्य ऑयल जो है सोयाबीन वगैरह से अपने पास में, अ, प्राप्त होता है। इसमें अपने पास में एडिबल ऑयल जो होता है वो मुलेठी से नहीं होता है, मुलेठी मेडिसिन में काम आती है, ठीक है। तो answer will be 4। Next question के बारे में अपन बात करते हैं, ओब्लिक ओवरी। कई जगह ओब्लिक प्लेसेंटा होता है, कई जगह ओब्लिक ओवरी दी हुई होती है। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है बेटा ओब्लिक ओवरी, तो हमने उसको ही लिया है। ओब्लिक ओवरी जो होती है ये कैरेक्टरिस्टिक होता है अपने पास में किसका, सोलेनेसी का, ठीक है। तो सोलेनेसी का ये हमारे पास में कैरेक्टरिस्टिक हो गया। नेक्स्ट बात अपन करते हैं, तो नेक्स्ट बात अपने पास में आती है बेटा, लिखता है bulb corm and rhizome are found in, bulb corm and rhizome. देखो बच्चों बल्ब जो है वो अपने पास में मेन कैरेक्टर जनरली अपने पास में लिलिएसी का हो जाता है, ठीक है। कॉर्न भी अपने पास में लिलिएसी का होता है, राइजोम तो टेरिडोफाइटा वगैरह सब में प्रेजेंट होता है। तो बल्ब, कॉर्न और अपने पास में जो राइजोम है वो किस में होता है, लिलिएसी में। तो मेन कैरेक्टर किसके हो गए ये, लिलिएसी के। तो answer will be third. Next question के बारे में अपन बात करते हैं, तो बेटा देखो zygomorphic flower is not found in की बात कर रहा है। आपको पता है कि जब हम किसी एक प्लेन से काटते हैं तो एक ही प्लेन से दो बराबर भागों में कटता है, वो हमारे पास में क्या है, जाइगोमॉर्फिक फ्लावर है। तो ये देखो अपने पास में जैसे ये हमारा ध्वजक विन्यास है वैक्सिलरी, इसको एक ही प्लेन से आप दो बराबर भागों में काट सकते हो, ऐसे नहीं काट सकते, तो एक से काट सकते हैं। तो ये कौन सा हो जाएगा बेटा, जाइगोमॉर्फिक। तो ये केसिया में होता है, गुलमोहर में होता है और बीन में होता है। कैना जो होता है इसमें सिमेट्री प्रेजेंट ही नहीं होती है बेटा। तो ये हमारे पास में कैसा होता है, एसिमेट्रिक होता है। तो जैसे मान लो कि ये हमारे पास में एक, आ, क्या बना दिया हमने, एक स्ट्रक्चर बना दी। अब इसको हम किसी भी प्लेन से दो पार्ट में डिवाइड नहीं कर सकते, तो ये एसिमेट्रिक हो गया, तो केना आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं बेटा, तो नेक्स्ट हमारे पास में क्वेश्चन जो है वो 44 नंबर का क्वेश्चन से पहले हाँ भाई 44 नंबर क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। The following diagram can represent the position of ovary. ठीक है, निम्न में से कौन सा अपने पास में ओवरी की पोजीशन ये किसमें रिप्रेजेंट करता है? देखो बच्चों, मैंने आपको बताया था कि केसीए की पोजीशन देखनी है। ठीक है, तो हमारे पास में केसीए की पोजीशन हम देखते हैं। तो देखिए भाई, केसीए में ये हमारे पास में सी हो गया, ये के हो गया, ये ए हो गया। केसीए जो है वो अपने पास में किससे ऊपर है? ओवरी से। ये हमारे पास में क्या हो गई? ओवरी। तो ओवरी हमारे पास में क्या हो गई? इंफीरियर हो गई। इंफीरियर अपने पास में ओवरी कंडीशन एपिगाइनस हो गई। ठीक है, और अपने पास में ऐसी कंडीशन जो है केसीए ऊपर है, तो केसीए ऊपर है, ओवरी इंफीरियर है, कंडीशन एपिगाइनस हो गई, और एपिगाइनस कंडीशन हमारे पास में अमरूद वगैरह में प्रेजेंट होती है। क्लियर है? नेक्स्ट बात अपन करते हैं 44 के बाद में 45 नंबर की। एपिगाइनस कंडीशन आपको पहले पता है, तो एपिगाइनस कंडीशन जो होती है गुआवा में अपने पास में प्रेजेंट होती है, तो answer will be second. Next की बात करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 44। 44 हमें क्या कह रहा है? The type of placentation show in the given figure is seen in. ठीक है, दिए गए चित्र का बीजांड विन्यास किसमें पाया जाता है? कौन सा बीजांड विन्यास है बेटा? एक्जाइल प्लेसेंटेशन है। कौन सा बीजांड विन्यास है? एक्जाइल प्लेसेंटेशन है। एक्जाइल प्लेसेंटेशन किसमें प्रेजेंट होता है उसके बारे में अपन बात कर लेते हैं। तो चाइना रोज में प्रेजेंट होता है। ठीक है, डायंथस में फ्री सेंट्रल होता है, आर्जिमोन और जो अपने पास में मैरीगोल्ड है इसमें अपने पास में क्या हो जाएगा? बेसल। तो हमारे पास में ये एक्जाइल प्लेसेंटेशन किसमें हो जाएगा? चाइना रोज में। एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट बात करते हैं, match the column first with column second. Column first को कॉलम सेकंड से मिलाना है अपने पास में। मार्जिनल प्लेसेंटेशन जो होता है यह किसमें होता है बेटा? पी में। आपको पता है कि जो अपने पास में इस प्रकार का प्लेसेंटेशन वो बनता है, ये किसमें बनता है? पी के अंदर। एक्जाइल प्लेसेंटेशन अभी अपन ने किसकी बात की थी? चाइना रोज की। ठीक है, फ्री सेंट्रल डायंथस में, बेसल मैरीगोल्ड में, पैराइटल किसमें हो जाएगा? आर्जिमोन में। क्लियर है बच्चों? तो अब आप इसको मैच कर लीजिएगा। तो एक में अपने पास में फाइव नंबर है, बी में अपने बी में अपने पास में फोर्थ है, तो एक में फाइव, बी में फोर, सी में थर्ड, तो इस तरह से हमारे पास में मिलाते हुए फर्स्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आता है 47, 47 क्या कह रहा है? Type of aestivation seen in Calotropis represented by. Calotropis में कौन सा होता है बेटा? वोल्वेट एस्टिवेशन होता है, जिसे कोर स्पर्शी बोलते हैं। एक का कोना दूसरे को स्पर्श करता है, तो इस प्रकार के एस्टिवेशन को अपन क्या बोलते हैं बेटा? कोर स्पर्शी एस्टिवेशन बोलते हैं। तो answer will be first. Next के बारे में अपन बात करते हैं तो अपने पास में radial symmetry is not found in the flower of. तो आपको पूछा है कि रेडियल सिमेट्री किसके फ्लावर में नहीं प्रेजेंट होती है? त्रिज्या समित। तो बच्चों आपको पता है कि त्रिज्या समित मतलब किधर से भी काटो दो बराबर भागों में कट जाएगा, वो क्या होगा? त्रिज्या समित। जो नहीं कटेगा वो क्या होगा? एक व्यास समित। तो पाइसम जो है मटर, आपको पता है एस्टिवेशन जो होता है उसमें वैक्सिलरी होता है, तो ये हमारे पास में कटता नहीं है, तो इसका अपने पास में जो आंसर चला जाएगा वो चला जाएगा थर्ड। नेक्स्ट की बात करते हैं 48, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। 48 में क्या कह रहा है? Match the following figure first second and third. बच्चों आपको कहीं पर भी अपने पास में मैच करना है तो आपको ये ओवरी हो गई, ओवरी को आप यहाँ पर ले लीजिए, फिर केसीए की स्थिति देखिएगा तो अपने पास में ये ए हो गया, ये सी हो गया, ये के, तो केसीए नीचे है तो केसीए नीचे ओवरी सुपीरियर, तो केसीए नीचे तो कंडीशन क्या हो गई? हाइपोगाइनिस। केसीए और ओवरी की पोजीशन बराबर है तो कंडीशन क्या हो गई? पेरीगाइनस। केसीए ऊपर है ओवरी नीचे है तो कंडीशन क्या हो गई? एपिगाइनस। तो आंसर क्या हो गया? फर्स्ट। ठीक है, तो आपको तो बस दिमाग में ये याद रखना है कि केसीए की पोजीशन के आधार पर फ्लावर के टाइप होते हैं, केसीए किधर है तो जिधर केसीए है उधर अपने पास में काम स्टार्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है मॉर्फोलॉजी का हमारे पास में 50 नंबर, तो इसके बारे में अपन बात करते हैं। तो देखिएगा, Which of the following flower does not has any symmetry, किसमें कोई भी सिमेट्री नहीं पाई जाती है। जाइगोमॉर्फिक के एग्जाम्पल हमने ले लिए, रेडियल के हमने ले लिए और एसिमेट्रिक के भी हमने ले लिए। आपको पता है कि कैना जो होता है उसमें किसी भी प्रकार की सिमेट्री नहीं प्रेजेंट होती है, तो आंसर will be 4। बच्चों ये मॉर्फोलॉजी के लगभग हमने 50 क्वेश्चन रखे थे, अब हम एनाटॉमी के 50 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो एनाटॉमी के 50 क्वेश्चंस अब डिस्कस करेंगे। हाँ तो बच्चों अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपने पास में बात करेंगे जो एनाटॉमी का है। तो 50 क्वेश्चंस हमारे पास में मॉर्फोलॉजी के हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तो which of the following only simple tissue comprise only simple tissue, निम्न में से कौन सा एक ग्रुप है जिसमें केवल और केवल सिंपल टिश्यू उपस्थित है? सरल उत्तक। तो आपको पता है बेटा कि सरल और संयुक्त उत्तक दो उत्तकों से पादपों की बॉडी बनी हुई होती है। सरल उत्तक में पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा हमारे पास में आ जाते हैं। तो आंसर will be हमारे पास में फर्स्ट चला जाएगा। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में है प्राइमरी मेरिस्टेम कॉन्स्टिट्यूट, ठीक है, प्राइमरी मेरिस्टेम किसका बना होता है, मतलब कौन कौन से प्राथमिक विभज्योतक रखता है, मतलब प्राथमिक विभज्योतक में कौन से कौन से भाग होते हैं जो प्राथमिक विभज्योतक के हैं। तो एपिकल मेरिस्टेम जो है बेटा वो अपने पास में कंप्लीटली प्राइमरी मेरिस्टेम है। इंटरकैलरी मेरिस्टेम भी हमारे पास में क्या है, कंप्लीटली प्राइमरी मेरिस्टेम है, लेकिन लेटरल मेरिस्टेम में अपने पास में सेकेंडरी मेरिस्टेम भी पार्टिसिपेट करता है, तो इसको हम लेंगे नहीं, तो हमारे पास में बोथ आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट और सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 53। 53 क्या करता है, both apical meristem and intercalary meristem, शीर्षस्थ और अंतर्वेशी विभज्योतक दोनों, दोनों के अंदर कॉमन कैरेक्टर की बात हो रही है। They are primary meristem, आपको अभी हमने बात की है कि दोनों ही क्या है, प्राथमिक मेरिस्टेम है, तो ये स्टेटमेंट राइट है। They are primary meristem, appear early in early life, मतलब appear early in plant life, मतलब पादप के जीवन में शुरुआती अवस्था में ही प्रकट हो जाते हैं। जब प्लांट प्राइमरी ग्रोथ कर रहा होता है तब ये दोनों मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो है वो अपने पास में निर्मित हो जाते हैं, तो ये स्टेटमेंट भी राइट है। Contribute the formation of the plant, formation of the primary plant body, प्राथमिक शरीर के निर्माण में, प्राथमिक पादप शरीर के निर्माण में ये भाग लेते हैं। तो अपने पास में प्राथमिक पादप शरीर के निर्माण में भाग लेते हैं। तो सारे के सारे स्टेटमेंट मुझे करेक्ट लग रहे हैं, तीनों के तीनों स्टेटमेंट एनसीईआरटी की लाइनें हैं, आप उसको मिला भी सकते हो, तो फोर्थ आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 54 हमें क्या कह रहा है, intercalary meristem are called primary meristem because, अंतर्वेशी विभज्योतक प्राथमिक विभज्योतक कहलाता है क्योंकि they appear early life in early in life of the plant, ठीक है, पादप के जीवन की शुरुआती अवस्था में प्रकट हो जाते हैं, प्राइमरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का कैरेक्टर है। They contribute to formation of primary plant body, ठीक है, प्राथमिक पादप शरीर के निर्माण में भागीदारी भी इनकी होती है। तो बहुत ही स्टेटमेंट हमारे पास में क्या है, करेक्ट है। नेक्स्ट की बात करते हैं मेरिस्टेमेटिक सेल, कि भाई मेरिस्टेमेटिक सेल क्या होती है। तो बच्चों मेरिस्टेमेटिक सेल कभी स्थिर नहीं रहती, विभज्योतक कोशिकाएं हमेशा विभाजित होती है। तो डिवाइडिंग सेल जो होती है वो कौन सी सेल होती है, मेरिस्टेमेटिक सेल होती है। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं तो अपने पास में 56 हमारे पास में आता है, axillary bud are capable of forming, कक्षीय कलिका किसके निर्माण की क्षमता रखती है। बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है, ब्रांच एंड फ्लावर वहां पर लिखा हुआ है कि कक्षीय कलिकाओं से ब्रांच और फ्लावर का निर्माण होता है। तो आंसर will be first, पुष्प व शाखा।
नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं तो 57 हमारे पास में है, regeneration of damaged growing grass following grazing is largely due to. घास के खाए गए भाग को पुनर्जीवित करने की क्षमता मुख्यतया किसमें होती है? तो आपको पता है जो अपने पास में अंतर्वेशी बीजोतक होता है, इंटरकैलरी मेरिस्टेम होता है, दो परमानेंट टिश्यू के बीच में ये उपस्थित होता है बेटा, और इसमें क्या होता है, ये एपिकल मेरिस्टेम की सेल ही होती है जो पीछे छूट जाती है डिवाइडेशन के टाइम पर, और ये क्या करता है, मान लो ये एपिकल पार्ट कई बार ग्राजिंग एनिमल से अपने पास में खा लिया जाता है तो ये रिमूव हो जाता है और उसके बाद में ये बन जाती है एपिकल मेरिस्टेम, वापस से उसको ग्रोथ करवाने का कार्यक्रम करती है। थर्ड आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं तो 58 क्या कह रहा है, lignin is the component of the secondary cell wall of. देखो बेटा लिग्निन आपको पता है एयर टाइट सबस्टेंस होता है, वाटर टाइट सबस्टेंस होता है, तो इसका मतलब ये जिसमें भी अपने पास में डिपोजिशन होगा वो एक डेड टिश्यू होगा। तो आंसर हमारे पास में क्या हो जाएगा, स्क्लेरेन्काइमा। नेक्स्ट के बारे में अपन बात करते हैं तो बेटा ये डायग्राम आपको बना करके दे रखा है, the main function of the plant tissue shown below is, नीचे दिए गए कार्यों में से कौन सा मुख्यतः इस पादप ऊतक का है, ठीक है, इस पादप ऊतक के बारे में अपने पास में छांटना है। तो अपने पास में जो डायग्राम बना करके दे रखा है तो ये कोलेनकाइमा का डायग्राम है हमारे पास में। तो कोलेनकाइमा के अंदर क्या होती है बेटा, जो भी कैरेक्टर है वो आपको दिखाए गए हैं। पहला है स्टोरेज ऑफ न्यूट्रिशन, बिल्कुल भी गलत कैरेक्टर है क्योंकि इसके अंदर इंट्रासेलुलर स्पेस नहीं होते हैं, तो ये स्टोरेज का काम नहीं करता है। Provide buoyancy to submerged plant, buoyancy provide ये करवाता नहीं है जनरली। पेरेन्काइमा का जो भाग होता है एरेनकाइमा, वो बायोन्सी प्रोवाइड कराता है, उसमें एयर भर जाती है और वो भी अपने पास में जल मगन नहीं, जल निगमन पादपों को अपने पास में करवाने का काम करता है, तो ये भी रॉन्ग हो गया। Mechanical support to growing part of plant, पादपों के वृद्धिशील भागों को यांत्रिक सामर्थ्य प्रदान करता है, ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि डाइकोट की जो अपने पास में हाइपोडर्मिस होती है बच्चों, वो किसकी बनी होती है, कोलेनकाइमा की, ठीक है। Increase length of plant, length सिर्फ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू अपने पास में इंक्रीज करता है प्लांट की, तो answer will be third. Next question के बारे में अपन बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 60 हमें क्या कहता है, tracheids, vessels, xylem fibre, xylem parenchyma are components of. तो देखो बेटा ये सीधी सी बात है कि ये कंपोनेंट किसके हैं, जाइलम के। वाहिकाएं, वाहिनिकाएं, जाइलम तंतु, जाइलम पेरेन्काइमा किसके भाग होते हैं, अपने पास में जाइलम के। नेक्स्ट की बात करते हैं अपने पास में 61 की, तो 61 हमें क्या कह रहा है अपने पास में the first form, ठीक है, The first form primary xylem element are called protoxylem, जिसके अपने पास में जो कंपोनेंट होते हैं वो ब्रॉड होते हैं, चौड़े होते हैं, और later form is called metaxylem. बाद में बनने वाला क्या है, मेटाजाइलम। पहले निर्मित प्राथमिक जाइलम तत्व जो है प्रोटोजाइलम, बाद में निर्मित क्या हो जाएंगे बेटा, मेटाजाइलम। तो आंसर हमारे पास में क्या हो जाएगा, एक। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं 62 की। तो 62 हमें क्या कह रहा है, the type of primary xylem when protoxylem lie lie toward the pith is known as. प्राथमिक जाइलम का वह प्रकार जिसमें प्रोटोजाइलम पिथ की तरफ उपस्थित होता है। देखो बेटा, आपको पता है कि प्रोटोजाइलम की पोजीशन के आधार पर हमारे पास में दो कंडीशन होते हैं, एक्सार्क और एंडार्क, बाह्य आदिदारुक और अंत आदिदारुक। बाह्य आदिदारुक एक्सार्च होता है, इसमें प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ पेरिफेरी में, मेटाजाइलम सेंटर की तरफ। आप वाले में उल्टा बोला है कि प्रोटोजाइलम जो है वो पिथ की तरफ है, तो आप वाले की कंडीशन हम बनाएंगे तो ये मेटाजाइलम है और इधर हमारे पास में क्या है, प्रोटोजाइलम। तो ये कंडीशन हमारे पास में क्या बनेगी बेटा, एंडार्च कंडीशन बनेगी। तो आंसर जो है हमारे पास में वो क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। 63 हमारे पास में क्वेश्चन क्या कहता है, अपने पास में 63 क्वेश्चन कहता है specialised epidermal cell surrounded the guard cell are called. रक्षक कोशिकाओं के चारों तरफ उपस्थित विशेष बाह्य त्वचीय कोशिकाएं कहलाती है। यह आपको पता है स्टोमेटा से क्वेश्चन लिया गया है। और वो कोशिकाएं हमारे पास में कौन सी होती है, एपिडर्मल सेल सब्सिडरी सेल होती है जो गार्ड सेल के खुलने और बंद होने में मदद करती है। क्लियर है बेटा, सहायक कोशिका। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं 64 हमारे पास में क्या कह रहा है, ग्राउंड टिश्यू इंक्लूड भ्रूण ऊतक सम्मिलित करता है। एनसीईआरटी की लाइन है। ग्राउंड टिश्यू जो होता है बेटा, देखो तीन टाइप के टिश्यू होते हैं, हम बात कर ले एपिडर्मल सबसे बाह्य, फिर उसके बाद में वेस्कुलर सबसे अंदर का, और जो इन दोनों के बीच में है वो क्या है, ग्राउंड। तो एपिडर्मल को छोड़ दो और बंडल, वेस्कुलर बंडल को छोड़ दो, जो है वो क्या है, ग्राउंड है। तो answer will be first. Clear है भाई। नेक्स्ट के बारे में अपन बात करते हैं 65, in dicot stem the vascular bundle is, द्विबीजपत्री तने के सवैन पुल होते हैं। तो सवैन पुल के बारे में बात करें तो कॉन्जॉइंट होते हैं। कॉन्जॉइंट का मतलब जाइलम और फ्लोएम एक ही रेडियस पर हो तो अपने पास में इसको क्या बोलेंगे बेटा, कॉन्जॉइंट। ओपन होते हैं, ओपन का मतलब उसके अंदर क्या होती है, अपने पास में कैम्बियम प्रेजेंट होती है, सेकेंडरी ग्रोथ ये शो कर सकते हैं। और एक्जार्ज कंडीशन होती है, एक्जार्ज का मतलब प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ, मेटाजाइलम अंदर की तरफ। तो देखो बेटा रूट में अपने पास में एक्जार्ज और अपने पास में स्टेम में जो होती है वो कौन सी कंडीशन होती है, एंडार्ज कंडीशन होती है। तो अपने पास में आंसर जो है वो कौन चला जाएगा, सेकंड। ठीक है, तो एंडार्ज अपने पास में कंडीशन इसके अंदर होती है, तो आंसर चला जाएगा सेकंड।
नेक्स्ट की बात करते हैं 66 की। तो ये अपने पास में डायग्राम आपको दे रखा है 66 में और आपसे पूछा है कि the vascular bundle shown in the diagram mostly like most likely to be seen in. जब देखो बेटा ये पहली बात तो अपने पास में कॉन्जॉइंट है, कॉन्जॉइंट है तो स्टेम में होते हैं, रेडियल वैस्कुलर बंडल होता है तो रूट में होते हैं। अब इसमें हमें बस सिर्फ देखना है कैम्बियम, कैम्बियम है तो इसका मतलब डाइकोट है, कैम्बियम नहीं होती तो क्या होता, मोनोकोट। तो इसका मतलब अपने पास में ये क्या हो गया, डाइकोट स्टेम। देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में 67, the vascular system consist of संवहन ऊतक तंत्र में उपस्थित होते हैं। तो अपने पास में संवहन ऊतक तंत्र मेनली दो पार्ट से मिलकर के बना होता है, जाइलम और फ्लोएम का, और ये सब में है विदाउट एक्सेप्शन अपने पास में जाइलम और फ्लोएम उपस्थित होते हैं, बाकी एक्सेप्शनली कुछ में कैम्बियम भी प्रेजेंट होती है, लेकिन हमें जनरल क्वेश्चन पूछा है कि भाई क्या प्रेजेंट होता है, तो अपन जाइलम और फ्लोएम इंक्लूड करेंगे। ओके डन बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात 68 के बारे में अपन बात करें बेटा, in dicot leaf vascular bundle are surrounded bundle sheath cell, ठीक है, और ये bundle sheath which are mostly made up of thick walled parenchyma, ठीक है, थिक वॉल्ड किसकी बनी होती है बेटा, पेरेनकाइमा की, एनसीईआरटी की लाइन है। तो ये हमारे पास में देखो बंडल शीथ सेल अगर मोनोकोट की होती तो वो स्क्लेरेनकाइमा की बनी होती है, और डाइकोट की है तो किसकी बनी हुई है, पेरेनकाइमा की। तो answer will be first. Next की बात कर लेते हैं 69। 69 हमें क्या कह रहा है, in the dicot root the vascular cambium, ठीक है, द्विबीजपत्री मूल के अंदर सवैनी एदा मुख्यतया। देखो बच्चों सिंपल सी बात है कि ये हमारे पास में द्विबीजपत्री की मूल होती है, इसमें रेडियल वैस्कुलर बंडल होते हैं, इसको फ्लोएम फ्लोएम दोगे तो अपने पास में इन फ्लोएम के बीच में ये किसको दे दो, जाइलम को, तो ये हमारे पास में क्या हो जाएंगे, जाइलम। तो ये रेडियल वैस्कुलर बंडल होते हैं, तो अनुपस्थित हो ही नहीं सकता, सेकेंडरी ग्रोथ शो करती है तो प्रेजेंट तो होगी। It completely secondary in origin, ये बिल्कुल सही बात है, क्योंकि स्टेम और रूट में एक फर्क है। स्टेम जो है बेटा उसमें पहले अपने पास में इंट्राफेसिकुलर वैस्कुलर बंडल है, वो कैम्बियम है, और इंट्रा वाली ओरिजिन में कैसी होती है, प्राइमरी। बाद में इनके बीच में जो बनेगी वो बनेगी इंटर, ये कैसी होगी बेटा, सेकेंडरी। कुछ प्राइमरी कुछ सेकेंडरी, इसमें ऐसा नहीं है, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसके अपने पास में ये सेल और इसके ऊपर ये cell, originated from tissue adjust, अब वो जाइलम के नीचे और फ्लो, सॉरी फ्लोएम के नीचे और जाइलम के ऊपर ऐसे अपने पास में ये सेल मिलकर के क्या बनाएंगी, कैम्बियम। तो ये पूरी तरह कंप्लीटली कैसी होती है ओरिजिन में, सेकेंडरी। आंसर आपका मिल गया, ठीक है। एक सतत वलय का निर्माण कर, नहीं करती, करती है भाई, ये धीरे धीरे कॉन्टिन्यू वलय बनाती है, वेवी फॉर्म में अपने पास में बनती है, तो ये भी गलत हो गया, ठीक है। और अपने पास में फ्लोएम बंडल के ऊपर उपस्थित उत्तक से निर्मित होता है, फ्लोएम के नीचे जाइलम के ऊपर, दोनों से मिलकर के निर्मित होती है, तो ये भी रॉन्ग हो गया।
तो ये कंप्लीटली कैसी होती है बेटा, ओरिजिन में सेकेंडरी होती है। ठीक है, नेक्स्ट के बारे में अपन बात करते हैं। 70 एपिब्लेमा। एपिब्लेमा की सिंपल सी बात है बेटा, एपिब्लेमा जिसके अंदर अपने पास में रूट की जो अपने पास में एपिब्लेमा है वो स्टेम की किसके इक्विवेलेंट है, एपिडर्मिस के। ठीक है, तो स्टेम की एपिडर्मिस एपिब्लेमा के इक्वल है, ये भी बोल सकते हो आप। ठीक है, 71 क्या कह रहा है, the inner most layer of cortex, NCERT की लाइन है, the inner most layer of cortex is called endodermis. ठीक है, और इसमें कैस्प्रिन स्ट्रिप वगैरह ये चीजें प्रेजेंट होती है। तो 71 का आंसर अपने पास में चला जाएगा सेकंड। देखो बच्चों, पेरिसाइकिल आपको जरूर कंफ्यूज कर सकता है, लेकिन एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन है, इसलिए अपन आंसर क्या देंगे, एंडोडर्मिस देंगे। ठीक है, नेक्स्ट के अंदर हम आगे आते हैं तो अपने पास में 72 Casparian strip are present in, आपको पता है एंडोडर्मिस जो होती है उसमें कैस्प्रिन स्ट्रिप बन जाती है, और कैस्प्रिन स्ट्रिप, कैस्प्रिन की पट्टियां जहां पर अपने पास में सुबेरिन का डिपोजिशन हो जाता है और ये इम्परमेबल हो जाती है वाटर और अपने पास में एयर के लिए। ये जो बचती है ये पासेज सेल है, ये हमारे पास में क्या करती है, वाटर और एयर यहाँ से प्रोटोजाइलम मेटाजाइलम से होता हुआ जाइलम में आता है। तो अपने पास में आंसर क्या हो जाएगा, एंडोडर्मिस। 72 के बाद में 73, how many of the following constitute the stele, रम बनाने में कितने योगदान देते हैं। तो एंडोडर्मिस के अंदर जो पार्ट होता है वो क्या होता है बेटा, रम होता है। तो एंडोडर्मिस को छोड़ दीजिएगा, एंडोडर्मिस इसमें योगदान नहीं देती है। तो एंडोडर्मिस इसमें योगदान नहीं देती है, एंडोडर्मिस के अंदर के सारे देते हैं। तो वैस्कुलर बंडल, वैस्कुलर बंडल देते हैं, पेरिसाइकिल देती है, एंडोडर्मिस नहीं देती है, पिथ देती है, कॉर्टेक्स एपिडर्मिस नहीं देता है। तो आंसर चला जाएगा सेकंड, हो जाएंगे 3। नेक्स्ट की बात कर रहे हैं 74 की। 74 क्या कह रहा है, dicot root the pith present in, द्विबीजपत्री मूल में पिथ होती है। तो बच्चों सिंपल सी बात है, स्मॉल और इनकॉन्स्पियस होती है, छोटी व अदृश्य। डाइकोट रूट जो होती है उसके अंदर अरीय संवहन बंडल होने के कारण से और कैम्बियम बनने के कारण से पिथ खत्म हो जाती है, जबकि डाइकोट स्टेम में वेल डेवलप होती है। आंसर इसका फर्स्ट होगा, एनसीईआरटी का है। डाइकोट स्टेम और मोनोकोट रूट में अपने पास में क्या होती है, पिथ वेल डेवलप होती है। मोनोकोट स्टेम में पिथ अपने पास में नहीं पाई जाती है, या अपन बोल सकते हैं स्मॉल अदृश्य होती है। क्यों? क्योंकि उसमें वैस्कुलर बंडल बिखरे हुए होते हैं। ठीक है भाई, नेक्स्ट की बात अपन करते हैं 75 की। In dicot stem hypodermis is made up of, मैंने अभी बताया था कि डाइकोट स्टेम की जो हाइपोडर्मिस है वो कोलेनकाइमा की बनी होती है, और कोलेनकाइमा उसको क्या करता है बेटा, लचीलापन प्रोवाइड करवाता है, फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करवाता है।
एंड जर्नल कॉर्टेक्स जो होता है वो हमारे पास में पेरेन्काइमा का बना होता है, सबस्टेंस को स्टोर वगैरह करता है, तो कोलेनकाइमा और पेरेन्काइमा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में 76, 76 क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is referred to as the starch sheath. Starch sheath आपको पता है डाइकोट स्टेम के अंदर एंडोडर्मिस जो होती है बेटा वो स्टार्च पार्टिकल को स्टोर करती है और उसकी वजह से उसको अपन क्या बोलते हैं, स्टार्च शीथ बोलते हैं। तो answer will be third. Next हमारे पास में है 76 के बाद में 77, dash dash arrangement of vascular bundle is characteristic of the dicot stem. निम्न में से कौन से संवहन फूलों की व्यवस्था द्विबीजपत्री तने का मुख्य लक्षण है? तो बच्चों सबसे मेन बात है अपने पास में इसमें रिंग में जो अरेंजमेंट होता है उसका, वो इसका मुख्य लक्षण है, एनसीईआरटी की लाइन है, ठीक है। तो आंसर will be first. देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में एक ट्रांसवर्स सेक्शन आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो अपने पास में सबसे पहले बात अपने पास में इसके अंदर हम देखते हैं तो देखो जाइलम और फ्लोएम की संख्या जो है वो 2 से 4 के बीच में है, तो इसका मतलब डाइआर्च कंडीशन है। और अगर ये मोनोकोट की रूट होती तो पॉलीआर्च कंडीशन होती, मतलब 4 से तो ज्यादा ही कंडीशन होती। तो यहाँ से ही देख करके हम रूट का आइडेंटिफाई, अ, अ, कर सकते हैं इजीली। तो इसमें अपने पास में क्या है, ये मोन-, अ, डाइकोट रूट। अब आप कहोगे सर रूट और स्टेम का कैसे, तो वो फिर प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम की पोजीशन के आधार पर देखो, प्रोटोजाइलम बाहर है, मेटाजाइलम अंदर है, कंडीशन एक्सार्च है, इसका मतलब रूट है, ठीक है बेटा। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं 79 के बारे में। Which type of cell are not present in phloem of monocot stem. ठीक है बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन भी है, ठीक है। और इसके अंदर लिखा हुआ है कि भाई एनसीईआरटी के अंदर कि भाई फ्लोएम पेरेन्काइमा जो होता है वो हमारे पास में किस में नहीं होता है, फ्लोएम स्टेम में नहीं होता है, ठीक है। तो आंसर चला जाएगा फ्लोएम पेरेन्काइमा। हाँ भाई, अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 80 नंबर कह रहा है इन डाइकोट लीफ the epidermis, ठीक है। अपने पास में अबैक्सियल एपिडर्मिस के बारे में अपन बात करेंगे। तो abaxial epidermis generally bear more stomata than the adaxial epidermis, ठीक है बच्चों। सिंपल सी बात है, डाइकोट की जो अपने पास में एपिडर्मिस होती है वो अपने पास में डोर्सोवेंट्रल होती है, तो उसमें अपने पास में क्या होती है बेटा, अपर एपिडर्मिस जो होती है उसके अंदर स्टोमेटा कम होते हैं और लोअर एपिडर्मिस जो होती है उसके अंदर स्टोमेटा क्या होते हैं, ज्यादा। तो अबैक्स ऊपर वाले को बोलते हैं और अपाक्स किसको बोलते हैं, नीचे वाले को। तो द्विबीजपत्री पत्तियों में मुख्यतः अपेक्स सतह पर अपने पास में स्टोमेटा ज्यादा होते हैं एज कंपेयर टू अपाक्स। तो बच्चों अपने पास में आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात अपन करते हैं।
80 के वन क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। तो 81 क्वेश्चन में आप देखिएगा बेटा, the term bark include, bark क्या है? तो बार्क के बारे में अपन बात करते हैं। तो बार्क को हम ये बोल सकते हैं कि भाई अपने पास में जाइलम के बाहर या अपने पास में जाइलम के बाहर जितने भी टिश्यू है वो सब क्या है, बार्क है। तो इसमें अपने पास में फेलोजन आ जाएगा, फेलम आ जाएगा, फेलोड्रम आ जाएगा और सेकेंडरी फ्लोएम आ जाएगा। तो अपने पास में सभी के सभी जो हैं वो क्या है, बार्क है। नेक्स्ट के बारे में अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 82। 82 क्या कह रहा है हमें, तो 82 देखिएगा, cork cambium is also called. Cork cambium क्या कहलाती है? तो देखो बेटा, देखो कॉर्क कैम्बियम के बारे में बात करें तो अर्ली वुड बिल्कुल नहीं, लेट वुड बिल्कुल नहीं, एनुअल रिंग बिल्कुल नहीं। तो कॉर्क कैम्बियम हमारे पास में क्या कहलाएगी, फेलोजन। ठीक है, तो फेलोजन जन मतलब सीधा सा होता है जनरेटर, तो जो अपने पास में जनरेट करने वाला होता है वो फेलोजन, तो ये हो गई फेलोजन। क्वेश्चन नंबर 82 के बाद में क्वेश्चन नंबर 83 की बात करते हैं। The exchange of gases between the outer atmosphere and internal tissue of stem is through. ठीक है, बाह्य वातावरण और अपने पास में इंटरनल टिश्यू के बीच में जो कैसे एक्सचेंज होता है वो किसके बीच होता है? तने की बात कर रहा है तो तने में लेंटिकल्स, और पत्तियों की बात करता तो पत्तियों में क्या आ जाते हैं बेटा, स्टोमेटा। क्लियर है। नेक्स्ट बात अपन करते हैं 83 के बाद में 84, इनकरेक्ट मैच को आपको छांटना है कि भाई इनकरेक्ट मैच हमारे पास में क्या है। तो इनकरेक्ट मैच के बारे में देखो, सबसे पहले है फेलोजन। मैंने अभी आपको बताया कि भाई फेलोजन का मतलब कॉर्क कैम्बियम है, कॉकजन का मतलब है कॉर्क एदा, मतलब अपने पास में जो किसका फॉर्मेशन करेगी भाई, आपको पता है डी डिफरेंशिएशन से हमारे पास में कॉर्क कैम्बियम बनती है, और ये कॉर्क कैम्बियम जो होती है अपने पास में इनर साइड तो अपने पास में क्या बनाती है बेटा, सेकेंडरी कॉर्टेक्स, और बाहर की तरफ अपने पास में क्या बनाती है, बाहर की तरफ अपने पास में कॉर्क बनाती है। ठीक है, तो फेलम कॉर्क है, बिल्कुल सही बात है। फेलोड्रम कॉर्टेक्स नहीं है, फेलोड्रम है सेकेंडरी कॉर्टेक्स। क्लियर है अभी बात? तो इसका मतलब थर्ड जो है वो क्या हो जाएगा बेटा, रॉन्ग हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं 85 के बारे में। The cork is impressive to dash dash due to dash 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 deposition in the cell wall. Cork अपारगम्य होती है खालिस्तान के लिए और इसकी भित्ति में खालिस्तान का जमाव होता है। तो जल के लिए अपारगम्य होती है बेटा, वाटर के लिए, और क्या जमा होता है, सुबेरिन का जमा होता है। तो जल के लिए अपारगम्य और किसका जमा होता है, सुबेरिन का। तो आंसर अपने पास में चला जाएगा first. Next question number 86, Lenticels are involve in, देखो बेटा वातरंध्र मुख्यतया, ठीक है, लेंटिकल्स आर इन्वॉल्व इन मुख्यतया की बात कर रहा है, मेनली की बात कर रहा है, तो मेनली अपने पास में, अ, किसमें इन्वॉल्व होते हैं, तो ट्रांसपिरेशन में तो बहुत कम चांस होता है, 1% भी चांस नहीं होता है। तो मेनली किसमें इन्वॉल्व होते हैं, गैसीय एक्सचेंज में, गैसीय विनिमय में। तो आंसर क्या चला जाएगा, सेकंड। क्वेश्चन नंबर 86 के बाद में 87, cork cambium result in the formation of cork which become impermeable to water due to the accumulation of। अभी बात हुई थी कि भाई कॉर्क एदा कॉर्क का निर्माण करती है, कॉर्क निमन की उपस्थिति के कारण जल के लिए अपारगम्य होता है, तो वो होता है सुबेरिन। इसकी आंतरिक भित्तियों पर सुबेरिन जमा हो जाता है, इसके लिए जल के लिए क्या हो जाता है, अपारगम्य। क्वेश्चन नंबर 87, ठीक है, के बाद में 88 क्वेश्चन की बात करते हैं। द गिवन फिगर शो, दिया गया अपने पास में जो डायग्राम है फिगर, वो किसको शो करता है, तो अब इसमें सबसे पहले बात आती है स्ट्रक्चर ऑफ लेंटिकल्स, वातरंध्र की संरचना। आपको पता है बेटा ये वातरंध्र होता है, बिल्कुल सही बात है। फर्स्ट, जल रंध्र द्वारा गैसों का आदान प्रदान पॉसिबल ही नहीं है, कवक द्वारा बीजाणु का जनन पॉसिबल ही नहीं है, शैवाल का भी पॉसिबल नहीं है। तो स्ट्रक्चर ऑफ लेंटिकल्स ये रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 89 हमें क्या कह रहा है, bark that form early in season is called. शुरुआती मौसम में बनने वाली छाल जो होती है आपको पता है बेटा सॉफ्ट बार्क कहलाती है, एनसीईआरटी में लिखी हुई है, मृदु का, अ, छाल कहलाती है, तो ये भी हो गया। क्वेश्चन नंबर 89 के बाद में 90, 90 क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है, रीअरेंज द फॉलोइंग जोन, ठीक है, अपने पास में क्वेश्चन क्या कह रहा है, rearrange the, uh, following zone as seen in the root vertical section and choose the correct option. ऊर्ध्वाधर काट पर जड़ों को निम्न भागों को पुनर्व्यवस्थित कीजिए और अपने पास में चयन कीजिए। तो देखो बेटा ऊर्ध्वाधर काट या हम अपने पास में इसको रीअरेंज करने की कोशिश करते हैं तो आपको पता है ये हमारे पास में रूट है, इसमें ये तो क्या है बेटा रूट कैप है, फिर इसके बाद में ये मेरिस्टेमेटिक क्षेत्र है, ये इलोंगेशन है और ये क्या है मैचुरेशन है, ठीक है। तो मैचुरेशन को अपन रूट हेयर जोन भी बोलेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास में कौन आता है, रूट कैप। तो सबसे पहले हमारे पास में हम देखें तो रूट कैप क्षेत्र आता है, रूट कैप के बाद में मेरिस्टेमेटिक जोन आ जाता है, तो बी आ जाता है। मेरिस्टेमेटिक जोन के बाद में हमारे पास में, अ, इलोंगेशन, तो इलोंगेशन जोन ई आ जाता है। इलोंगेशन के बाद में अपने पास में मैचुरेशन जोन आता है और मैचुरेशन जोन के ऊपर क्या प्रेजेंट होते हैं, रूट हेयर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। या अपने, अपने पास में मैचुरेशन जोन और इसके ट्रांजिशन पर रूट हेयर लेते हैं तो आप ऑप्शन एक को करेक्ट कर देते हैं, ठीक है।
ठीक है, ऑप्शन ए अपने पास में करेक्ट हो जाएगा, सी बी ई ए और डी। ठीक है भाई, इसको आगे पीछे अपन कर सकते हैं क्योंकि मैचुरेशन जोन के ट्रांजिशन जोन पर ही अपने पास में स्टार्ट हो जाता है रूट हेयर का फॉर्मेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब बेटा ये थोड़े से क्वेश्चन अपने पास में हमने एग्जाम्पलर को इंक्लूड किया है आपके, ठीक है, तो उससे अपने पास में कुछ क्वेश्चंस हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 91 के बारे में अपन बात करते हैं। The mature seed of the plant such as gram and pea passes no endosperm because of. चना मटर जैसे पौधों में परिपक्व बीजों में भ्रूणपोष नहीं पाया जाता। क्यों नहीं पाया जाता? क्योंकि भाई देखो भ्रूणपोष जो होता है वो अपने पास में क्या कर लिया जाता है, स्टोर कर लिया जाता है, किसके अंदर, भ्रूण के अंदर। ये आवर्त बीजी नहीं होते, ऐसा कुछ नहीं है, एंजियोस्पर्म नहीं होते। ये स्टेटमेंट हमारे पास में रॉन्ग हो गया क्योंकि ये भी एंजियोस्पर्म होते हैं, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट है there is no double fertilization in them. Angiosperm का कैरेक्टर है डबल फर्टिलाइजेशन होना, तो इनमें फर्टिलाइजेशन होता है, तो ये भी रॉन्ग हो गया। The endosperm is not formed in the, endosperm बनता ही नहीं है, ऐसा नहीं है भाई, एंडोस्पर्म तो बनता है नहीं तो सीड सर्वाइव, वो एम्ब्रियो सर्वाइव कैसे करेगा। फिर इसमें है the endosperm get used up by the developing embryo during seed development, बिल्कुल सही बात है, एम्ब्रियो उसको पूरा खुद के अंदर स्टोर कर लेता है। देखो बेटा आप इसको अपने पास में डायग्रामेटिकली अगर हम समझे तो ये हमारे पास में एक एम्ब्रियो का हम, उम, डायग्राम बना देते हैं कि ये सीड है और इस सीड में ये हमारे पास में क्या है, एम्ब्रियो। अगर ये एम्ब्रियो के चारों तरफ एंडोस्पर्म भरा हुआ है, इसने इसको यूज नहीं किया तो एंडोस्पर्मिक, और दूसरा नॉन एंडोस्पर्मिक की बात करें तो ये एम्ब्रियो अपने पास में सीड के अंदर से फूड लेकर के कहां पर स्टोर कर लेता है, खुद के अंदर, सीड इस, ओ, सॉरी फूड इसके अंदर हो जाता है, तो ये नॉन एंडोस्पर्मिक सीड है। ठीक है, तो endosperm get used by the developing embryo during seed development. ठीक है, भ्रूण, भ्रूणपोष का इस्तेमाल कर लिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं तो अपने पास में क्वेश्चन जो है वो कौन सा आएगा, 92। ये बिल्कुल एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के कुछ क्वेश्चंस लिए गए हैं। Many pulses of daily use belong to the family below. भाई दैनिक जीवन में काम आने वाली दालें फाबेसी से रिलेटेड होती है, चना वगैरह, ठीक है, अ, सेम वगैरह, मटर वगैरह, तो ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करेंगे 93। तो अपने पास में कह रहा है the developing seed were attach to the fruit, NCERT की लाइन है, विकसित होने वाला बीज कहां से फल से जुड़ा होता है? तो अपने पास में नाभिका जो हाइलम होती है अपने पास में इससे किससे जुड़ा होता है बेटा? फल से जुड़ा होता है। तो ये अपने पास में एक आई हट जाएगा यहाँ पर और अपने पास में हाइलम से फल से जुड़ा होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं 93 के बाद में 94। 94 क्या कह रहा है? Which of the following plant is use to extract blue dye. Blue dye किससे ऑब्टेन होती है? आपको पता है इंडिगोफोरा जो होता है उससे हमें ब्लू डाई नीला रंजक प्राप्त होता है। क्लियर है भाई? 94 के बाद में क्वेश्चन नंबर अपने पास में 95। 95 क्या कह रहा है? What is the fate of primary xylem in dicot stem showing extensive secondary growth. द्विबीजपत्री जड़ में अत्यधिक वृद्धि प्रदर्शित करती है, उसमें प्राथमिक जाइलम का भविष्य क्या होता है? देखो बेटा, प्राथमिक जाइलम का भविष्य क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है और एनसीईआरटी की लाइन के अकॉर्डिंग इसका आंसर जाता है it is retained in the centre of the axis, अक्ष के केंद्र में बनी होती है। स्टेम की क्रस्ट हो जाती है लेकिन रूट की क्या होती है, सेंट्रल एक्सिस के आसपास बनी रहती है। ठीक है, और ये बाकी तीनों ऑप्शन अपने पास में रॉन्ग हो जाते हैं। स्टेम के लिए पहुंचता तो आंसर थोड़ा सा चेंजेज होता, पर इसने रूट के लिए पूछा है और एनसीईआरटी में साफ साफ लाइन लिखी है कि सेंट्रल एक्सिस के पास में ये क्या होती है, बनी रहती है। ठीक है, अब इसके बाद में नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास में 96 जो है उसके बारे में बात कर रहे हैं। Match the following and choose correct option from below. ठीक है, क्यूटिकल, क्यूटिकल क्या है, एक वैक्सी लेयर है। ठीक है, बुलीफॉर्म सेल जो है एम्पेटिक कलरलेस सेल है और ये हमारे पास में क्या करती है बेटा, कम या ज्यादा अपने पास में ट्रांसपिरेशन को कम करने का कार्य करती है। जब धूप ज्यादा होती है तो अपने पास में पत्तियों को रोलिंग कर लेती है, अनरोलिंग का काम करती है। स्टोमेटा जो है गार्ड सेल उसका कैरेक्टर है। एपिडर्मिस सिंगल लेयर होती है जनरली नीरियम वगैरह में छोड़ करके, तो इसको मैच करेंगे तो हमारे पास में ए में थर्ड, बी में फोर्थ, ए में थर्ड, बी में फोर्थ, सी में फर्स्ट और डी में सेकंड, तो answer will be first. Next question के बारे में बात करेंगे 96 के बाद में question number 97, epiblema of root is equivalent of. Epiblema of root के बारे में अपन बात करेंगे तो ये हमारे पास में एपिडर्मिस स्टेम के क्या है, इक्विवेलेंट है। तो हमारे पास में जड़ की मूलीय त्वचा जो होती है अपने पास में एपिडर्मिस के इक्विवेलेंट होती है। नेक्स्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट की देखिएगा, intrafascicular cambium and cork cambium formed interfasciculum.
इंटरफेसिकुलर अंतरपुलीय, अंतरापुलीय नहीं है, अंतरपुलीय एदा और काक एदा कोर कैम्बियम किससे फॉर्म होती है? तो बेटा अंतरपुलीय एदा और कोर्क एदा दोनों ही अपने पास में सेकेंडरी मेरिस्टेम है, तो इससे अपने पास में ये प्राइमरी परमानेंट टिश्यू में डी डिफरेंशिएशन से पैदा होते हैं, तो अपने पास में डी डिफरेंशिएशन जो होता है उससे पैदा होते हैं, तो अपने पास में कोशिका में निर्विभेदन से। Last question, second last question हमारे पास में आता है 99। इसमें क्या है, in which of the following pair the part of the following plant is the epidermis absent. NCERT example का क्वेश्चन है। पुष्पीय पादपों में निम्नलिखित किस जोड़े में बाह्य त्वचा अनुपस्थित होती है? बच्चों सिंपल सी बात है, root tip and shoot tip पर मेरिस्टेमेटिक सेल होते हैं और epidermal tissue is the character of permanent cell, ठीक है। तो ये अपने पास में परमानेंट का कैरेक्टर है, इसलिए हमारे पास में आंसर क्या चला जाएगा, root tip and shoot tip, क्योंकि उसमें मेरिस्टेमेटिक टिश्यू प्रेजेंट होता है। तो देखिए बेटा लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, the piece of wood having no vessels must be belong to. काष्ठ का एक टुकड़ा जिसमें वाहिकाएं ट्रेकिया नहीं होती है या निम्नलिखित से संबंधित है, तो टीक, मैंगो और पाम ये हमारे पास में किससे रिलेटेड है, एंजियोस्पर्म से, तो इसमें वेसल्स होती है। और चीड़ जो होता है पाइन, इसमें वेसल्स नहीं होती है क्योंकि ये जिम्नोस्पर्म से रिलेटेड होता है। तो आंसर क्या चला जाएगा, थर्ड। डन बेटा। एनसीईआरटी से बहुत सिंपल पेपर था, कुछ भी अपने पास में ऐसा नहीं था कि भाई जो आपके एनसीईआरटी से बाहर रहा होगा, एक भी एग्जाम्पल तक बाहर नहीं था। आपने बहुत बेहतरीन प्रदर्शन किया होगा, काफी बच्चों के अपने पास में पूरे से पूरे नंबर आने की संभावना रही होगी, ठीक है। Thank you, best of luck next अपने पास में, अ, डीटीएस के लिए और Best ऑफ लक NEET के लिए।
Hello students, myself Dinesh Dadhich, team chemistry CLC। हम डिस्कस करेंगे Bio-Chem फिफ्थ पार्ट को डिस्कस करेंगे, उसमें केमिस्ट्री का सेक्शन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो first question, if the for K for M plus is 10 to power minus 9, pH of the buffer solution having the concentration of M plus is 10 time of the MOH will be. These students, कोई ऐसा सॉल्यूशन है जो M OH वीक बेस है और M plus इसका कॉन्जुगेटेड सॉल्ट है, ऐसा बफर सॉल्यूशन का प्रिपरेशन कर रहा है, बफर सॉल्यूशन का फॉर्मेशन कर रहा है। अगर इस सॉल्यूशन के लिए हम कहें तो इसके लिए अपने पास Kb होता है इंटू इसका अपने पास Ka होता है। MOH and M plus both are the conjugated acid base, ये equal to ten to power minus fourteen होता है।
Ten to power minus fourteen होता है। अब हम कहें तो हमें गिवन है वो के ऑफ एम प्लस का गिवन है, और हम बफर की पीएच कैलकुलेट करते हैं, बेसिक बफर की पीएच कैलकुलेट करते हैं, तो pOH is equal to pKb plus log concentration of salt upon concentration of base put करना है। अब डियर स्टूडेंट्स, हमें जो यहां पुट करना है वो केबी पुट करना है, किसका? MOH का। हमें गिवन क्या है? के गिवन है M plus का, तो हम किसके लिए केबी कैलकुलेट कर सकते हैं? MOH के लिए केबी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अपने पास ये हो गया Kb into ten to power minus nine is equal to ten to power minus fourteen. तो अपने पास जो केबी आ जाएगा वो Kb equal to ten to power minus five हो जाएगा। तो पीकेबी अपने पास जो होगा वो कितना हो जाएगा? फाइव हो जाएगा। अब हमें कह रहा है concentration of M plus ion, M plus ion की concentration ten time of the concentration of MOH, means salt की कंसंट्रेशन है वो बेस की कंसंट्रेशन की, की, कितने टाइम है? टेन टाइम है। तो हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं? POH is equal to pKb कितना हो गया? Five plus log ten divided by one. POH कितनी हो जाएगी? पीओएच अपने पास सिक्स हो जाएगी। तो पीएच कितनी हो जाएगी? पीओएच, पीएच अपने पास एट हो जाएगी। तो डियर स्टूडेंट्स, इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने पास? थर्ड नंबर आंसर हो जाएगा। Okay, next, next question, which of the which is correct regarding to the hydrolysis of KF? KF के हाइड्रोलिसिस के रिगार्डिंग हमें करेक्ट स्टेटमेंट चेक करना है। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ केएफ के हाइड्रोलिसिस के रिगार्डिंग अगर हम करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करते हैं तो देखना ये अपने पास केएफ है। सबसे पहला फर्स्ट ऑफ ऑल केएफ है वो सोल्ट है। केएफ अपने पास क्या है? सोल्ट है। कैसा सोल्ट है? ऐसा सोल्ट है जो वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना है। वीक एसिड और strong base means HF plus KOH का सोल्ट हो गया, तो वीक एसिड हो गया और स्ट्रॉन्ग बेस हो गया। It is not, option check करते हैं, it is not considered hydrolysis, ये हाइड्रोलिसिस को कंसीडर नहीं करता, इसका हाइड्रोलिसिस नहीं होता है। तो स्टेटमेंट क्या हो गया? गलत हो गया। किसका हाइड्रोलिसिस नहीं होता है? Strong acid strong base salt का हाइड्रोलिसिस नहीं होता है। It's pH, pH का फॉर्मूला क्या होता है? वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के लिए पीएच इज इक्वल टू अपने पास होता है pH is equal to one by two pKw plus one by two, one by two pK plus log C, ये अपने पास फॉर्मूला हो जाता है। तो ये स्टेटमेंट क्या है, सही स्टेटमेंट है। इसके बाद में it's degree of hydrolysis, degree of hydrolysis की बात करते हैं तो अपने पास K H is equal to होता है K H is equal to C alpha square, और अल्फा इज इक्वल टू होता है under root K H upon under root K H upon C. K H की वैल्यू जो हो जाती है वो क्या होती है, K W upon K H is equal to K W upon K into C होता है। तो यहाँ क्या नहीं होना चाहिए डियर स्टूडेंट्स, यहाँ के बी है वो क्या हो गया, गलत हो गया। तो ये स्टेटमेंट भी कैसा हो गया, गलत हो गया। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है, सेकंड वाला अपने पास इसके रिगार्डिंग सही हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट बात करते हैं। If dissociation constant of HCN and aniline are 10 to power minus 6 and 10 to power minus respectively, pH of 0.5 m solution of aluminium cyanide will be. Dear students, HCN अपने पास HCN वीक एसिड है और पिरिडीन है, एनिलीन है अपने पास, एनिलीन है अपने पास वीक बेस है। तो इनसे मिलकर जो सॉल्ट बनेगा वो सॉल्ट कैसा होगा अपने पास, ये सॉल्ट होगा वीक एसिड और वीक बेस का सॉल्ट होगा। वीक एसिड और वीक बेस की सॉल्ट के लिए जो पीएच डिटरमाइन करने का फॉर्मूला होता है, pH is equal to half of pKw plus pKa minus pKb। Dear students, ये वैल्यू यहां पुट कर दीजिएगा, pH is equal to one by two, ये pKw 14 प्लस अपने पास ये वैल्यू कितनी हो गई 6 और ये वैल्यू कितनी हो गई 9। इसे सोल्व कीजिएगा तो pH इक्वल टू अपने पास कितना आ रहा है, pH इक्वल टू 5.5 अपने पास हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट तो pH इक्वल टू 5.5, फर्स्ट वाला ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट चेक करते हैं।
Solubility of the sodium sulphide at room temperature is 10 to power minus 4 mole per liter. Then solubility of the sodium sulfite in 0.01 m NaCl solution. Sodium sulphide अपने पास जो होता है Na2S, Na2S की सोल्यूबिलिटी जो रूम टेम्परेचर पे अपने पास गिवन है वो two Na plus plus S minus two के अकॉर्डिंग गिवन है। इसकी सोल्यूबिलिटी हमें गिवन है। सोल्यूबिलिटी अगर इसके NaCl की प्रेजेंस में कैलकुलेट करते हैं, in the presence of NaCl, Na plus plus Cl minus, due to the, due to the common ion, ये आयन कैसा हो गया अपने पास, कॉमन आयन हो गया, और कॉमन आयन से common ion, common ion effect की प्रेजेंस में सोल्यूबिलिटी क्या होती है, डिक्रीज हो जाती है। इसकी सोल्यूबिलिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। स्टार्टिंग सोल्यूबिलिटी कितनी है, ten to power minus four mole per litre, तो सोल्यूबिलिटी कितनी आएगी, ten to power minus four mole per litre से कम आएगी। तो मोर वाला इक्वल क्या हो जाएगा, less than ten to power minus four mole per litre से कम आ जाएगी। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट करते हैं। Dear students, what is the minimum pH of a solution containing 0.1 m magnesium from which magnesium hydroxide will not precipitate? आपसे ये कोई सॉल्यूशन है जिसमें मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का केएसपी गिवन है और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड में पीएच की मिनिमम वैल्यू अपने को कैलकुलेट करनी है जिसपे वो प्रेसिपिटेट नहीं होता है। डियर स्टूडेंट्स, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो अपने पास होता है, ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के लिए हम ये बोल सकते हैं सॉलिड हो गया, इसके लिए Mg plus two और OH minus, two OH minus, इसके लिए Q equal to अपने पास हो जाएगा Mg plus two, Mg plus two और क्या हो जाएगा OH माइनस आयन का square. For the limiting conditions, limiting conditions के लिए Q equal to क्या लिख सकता हूं, KSP। तो KSP equal to Mg plus two, Mg plus two और क्या हो गया OH माइनस आयन का स्क्वायर। तो डियर स्टूडेंट्स, ये केवल वैल्यू पुट करनी है। ये KSP हो गया one into ten to power minus eleven और Mg plus two ion की कंसंट्रेशन कितनी है? 0.1 m, ये 0.1 m, और किसका स्क्वायर हो गया? OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन का स्क्वायर। ये 10 टू पावर माइनस टेन आ गया, तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन है वो 10 टू पावर माइनस फाइव आ गई। तो पीओएच अपने पास कितनी आ जाएगी? पीओएच अपने पास 5 हो जाएगी पीओएच। तो पीएच की वैल्यू कितनी हो जाएगी? पीएच अपने पास 9 हो जाएगी। तो आंसर इसका कितना हो जाएगा? 9 इसका आंसर हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, पीएच 9 तक ये प्रेसिपिटेट नहीं होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट लिखते हैं, which among the following cannot act as both as a Bronsted acid and base। कौन सा ब्रोंस्टेड एसिड और बेस? ब्रोंस्टेड एसिड और बेस में हम लोग कहते हैं कि जो ऐसा जो H plus ion release भी कर सकता है और H plus ion accept भी कर सकता है। क्या होता है? ब्रोंस्टेड एसिड जो H plus ion release कर सकता है, ब्रोंस्टेड एसिड जो H plus ion, Bronsted base जो H plus ion accept कर सकता है। तो देखना अपने पास NH3 है, H plus release भी कर सकता है और due to the non pair of electron H plus accept भी कर सकता है। H2 है, H plus release भी कर सकता है और H plus accept भी कर सकता है। H2PO4 minus, H2PO4 minus है वो H plus क्या कर सकता है? रिलीज कर सकता है। H plus release करेगा तो क्या बन जाएगा? HPO4 minus two, और H plus ion अगर एक्सेप्ट करता है तो ये बन जाएगा H3PO4। हमारे पास SO4 minus two है जो H plus ion accept तो कर सकता है लेकिन H plus ion क्या नहीं कर सकता है? रिलीज नहीं कर सकता है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? ये SO4 minus two इसका आंसर हो जाएगा। Okay dear students, which among the following will not undergo hydrolysis? कौन सा हाइड्रोलिसिस नहीं शो करेगा? डियर स्टूडेंट्स, हम अच्छी तरह से जानते हैं कि सॉल्ट जो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस सॉल्ट क्या है? हाइड्रोलिसिस नहीं देता है। तो अपने पास ये कैसा सॉल्ट हो गया? Na2CO3। Na2CO3 है वो किसका सॉल्ट हो गया? स्ट्रॉन्ग वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट हो गया। ये अपने पास NH4Cl strong acid और वीक बेस का सॉल्ट हो गया। ये अपने पास CH3COH weak acid और वीक बेस का सॉल्ट हो गया। और अपने पास जो NaCl है, NaCl strong acid और स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट हो गया। ऐसा सॉल्ट जो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस रखता है वो क्या नहीं शो करता है? हाइड्रोलिसिस शो नहीं करता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? NaCl hydrolysis नहीं शो करेगा। Okay Okay test. pH of aqueous solution of dilute acid is 5. Calculate the number of the hydroxide ion in per ml of the solution. कोई भी एक्वस सॉल्यूशन की पीएच 5 है, अगर पीएच 5 है तो अपने पास पीएच इक्वल टू 5, तो अपने पास पीओएच कितना हो जाएगा, पीओएच कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन कितनी रहेगी dear students, 10 to power minus nine. Concentration 10 to power minus nine हो जाएगी। और कंसंट्रेशन इक्वल टू होता है अपने पास mole upon volume. Concentration is equal to होता है मोल अपॉन वॉल्यूम। और वॉल्यूम किसमें होना चाहिए, लीटर में होना चाहिए। अगर लीटर में नहीं है तो एमएल में, एमएल है तो लीटर में क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे। ये कंसंट्रेशन हो गया 10 टू पावर माइनस नाइन और ये अपने पास मोल कैलकुलेट करने हैं, मोल कैलकुलेट करने हैं कितने एमएल में, वॉल्यूम 1 एमएल, 1 डिवाइडेड बाई 1000। तो मोल कितना हो गया अपने पास, mole equal to 10 to power 9 और 3 कितना हो गया, 12 हो गया, 10 टू पावर माइनस ट्वेल्व हो गया। तो अपने पास number of OH minus ion कितने होंगे, number of OH minus ion, number of OH minus ion मिलेंगे, वो मिलेंगे 10 to power minus twelve into six point zero two into ten to power twenty three मिलेगा। तो अपने पास क्या मिल जाएगा, six point zero two into ten to power eleven अपने पास number of OH minus ion. कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Okay dear students, next check करते हैं। इस 9 number, a certain buffer solution contain equal concentration of A minus and HA. pH of the buffer will be K equal to this. एक ऐसा बफर हो गया जो H plus HA और A minus हो गया। कैसा बफर सॉल्यूशन हो गया, एसिडिक बफर सॉल्यूशन हो गया, एसिडिक बफर हो गया। अगर एसिडिक बफर है, एसिडिक बफर हो गया, एसिडिक बफर के लिए pH is equal to pK plus log concentration of salt upon concentration of acid, concentration of salt upon concentration of acid हो जाएगा। तो pH is equal to pK कितना गिवन है, K ten to power minus three है, तो pK कितना हो गया, pK अपने पास 3 हो गया, pK 3 हो गया। तो यहां कितना हो जाएगा, 3 प्लस log कंसंट्रेशन क्या है, equal concentration of the A plus and H A one by one, तो पीएच भी कितनी हो जाएगी अपने पास, 3 हो जाएगी डियर स्टूडेंट्स। पीएच अपने पास कितना हो जाएगा, 3 पीएच हो जाएगा। Okay dear students, next 10 number, pH of an aqueous solution of NaOH, कोई एक्वस सॉल्यूशन है NaOH, पीएच इसकी 12 गिवन है, calculate the mass of NaOH in 1 litre of solution, mass of NaOH in 1 litre of the solution. Okay, तो डियर स्टूडेंट्स हम बात करते हैं यहाँ पे, तो अपने पास ये हो गया कि पीएच, पीएच अपने पास 12 हो गई, पीएच अपने पास 12 हो गई, तो पीओएच, पीओएच कितनी हो जाएगी, पीओएच अपने पास जो होगी वो अपने पास 2 हो जाएगी, पीओएच अपने पास 2 हो जाएगी। अगर पीओएच 2 हो जाएगी तो अपने पास OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन होगी, वो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन 2 हो जाएगी। OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन जो अपने पास आएगी कंसंट्रेशन, वो अपने पास कंसंट्रेशन 2 आ जाएगी। OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन 10 टू पावर माइनस टू हो जाएगी। ओके डियर स्टूडेंट्स, अगर ये 10 टू पावर माइनस टू हो गई तो अपने पास <clears throat> जो पीएच हो जाएगी 10 to power minus two is equal to W upon M W into V, कितना लीटर लेना है, 1 लीटर ले लेना है, ये 1 लीटर। तो 10 to power minus two is equal to अपने पास ये हो गया, W कैलकुलेट करना है, MW कितना हो गया, MW अपने पास हो गया NaOH का 40, सॉल्यूशन का वॉल्यूम कितना हो गया 1 लीटर, तो W is equal to अपने पास कितना हो जाएगा 0.4 ग्राम हो जाएगा, W अपने पास 0.4 ग्राम हो जाएगा, तो कितना आंसर आ जाएगा 0.4 ग्राम आंसर हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। Dear students, an acidic buffer solution can be prepared by the making of solution formic acid and sodium formate. Formic acid acidic buffer के लिए क्या होना चाहिए, एसिडिक बफर के लिए वीक एसिड होना चाहिए, वीक एसिड, और इसका क्या होना चाहिए, कॉन्जुगेटेड, कॉन्जुगेटेड सॉल्ट होना चाहिए एसिडिक बफर के लिए। तो डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास एसिडिक बफर में formic acid C S three COOH, formic acid और sodium formate CH3COONa, ये एसिडिक बफर का फॉर्मेशन कर सकता है। CH3COH and HCl weak acid but is the strong acid, so not form acidic buffer solution. Next NaOH strong base and salt, not form acidic buffer solution. NH4OH and NH4Cl, NH4OH, NH4OH है वीक बेस, वीक बेस और इसी का कॉन्जुगेटेड सॉल्ट, तो क्या बनाएगा ये? बेसिक बफर बनाएगा। ये क्या बनाएगा? बेसिक बफर बनाएगा। तो एसिडिक बफर का फॉर्मेशन कौन करेगा? Formic acid and sodium formate. Okay dear students, next pK value of three acids A, B and C are this 4.5, 3.5 and 6.5 respectively. Which of the following represent the correct order of acidic strength? Dear students, acidic strength का जो ऑर्डर होता है, acidic strength, acidic strength is directly proportional to K और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू पीके। अपने पास किसका ऑर्डर गिवन है? पीके का ऑर्डर गिवन है। पीके का ऑर्डर गिवन है तो जिसका पीके कम होगा उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी? ज्यादा हो जाएगी। तो सबसे ज्यादा किसकी हो जाएगी? सबसे कम किससे? 3.5, तो बी का सबसे ज्यादा, उसके बाद किसका हो जाएगा अपने पास ए का, और सबसे कम किसका होगा? सी का, क्योंकि इनके पीके का ऑर्डर रहा तो सबसे ज्यादा किसका हो गया? बी, ए और सी। कौन सा आंसर आ जाएगा? थर्ड आंसर आ जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। Which of the following is Lewis acid? Lewis acid का मीनिंग होता है जो non pair of electron accept करता है। CO2, CO2 में वैसे तो वैकेंट ऑर्बिटल नहीं है, वैकेंट ऑर्बिटल वैसे तो CO2 में नहीं है, लेकिन इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगी तो अपने पास क्या हो जाएगा? C डबल बॉन्ड O और क्या आ जाएगा? O minus. यहां इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल हो जाएगी, तो CO2 किसका काम कर सकता है? लेविस एसिड का काम कर सकता है। SiCl4 में SiCl4 silicon के पास क्या है? वैकेंट डी ऑर्बिटल है। वैकेंट डी ऑर्बिटल है तो ये किसका काम कर सकता है? लेविस एसिड का काम कर सकता है। Zn plus two, Zn plus two के पास भी वैकेंट ऑर्बिटल प्रेजेंट है, वैकेंट ऑर्बिटल प्रेजेंट है तो non pair of electron accept कर सकता है और लेविस एसिड का काम कर सकता है। क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ these answer हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं।
What is the pH of 0.1 m H2S if Ka1 and K2 of H2S are 10 to power minus 5 and 10 to power minus 12 respectively? अगर 10 to power Ka1 10 to power minus 5 और K2 10 to power minus 12, तो मेनली H2S ionised होगा, तो H2S is equal to H plus plus HS minus, इस तरह से आयोनाइज्ड हो जाएगा। HS minus equal to H plus plus S minus two. Second ionization K1 है, इसकी वैल्यू K2 से काफी ज्यादा है, K1 is greater than K2 काफी ज्यादा है, तो ओनली H plus ion किससे ऑब्टेन होंगे? फर्स्ट आयोनाइजेशन से ऑब्टेन होंगे। And H plus ion is equal to होता है H plus ion is equal to under root Ka1 into C हो जाएगा। तो H plus ion is equal to 10 to power minus Ka1 कितना हो गया, 10 टू पावर माइनस 5 हो गया, इंटू C कितना हो गया, 0.1 हो गया, 10 टू पावर माइनस 6। तो पीएच यहां से कितनी आ रही है, pH इक्वल टू 3 आंसर आ रहा है। तो पीएच कितनी हो जाएगी डियर स्टूडेंट्स, पीएच हो जाएगी 3 हो जाएगी। ओके, डिस्कस करते हैं next. Dear students, sum of the basicity of H3PO4, H3PO3 and H3PO2. जो H3PO3 है इसमें कितने H plus ion release होते हैं? H plus ion जो रिलीज होते हैं वो H plus ion 3 release होते हैं। H3PO3 में, H3PO3 में H plus ion release होते हैं वो 2 रिलीज होते हैं। H3PO2 में जो H plus ion release होता है वो 1 H plus ion release होता है। सम कितना हो जाएगा, इसका सम हो रहा है अपने पास 6, तो सम टोटल बेसिसिटी का सम कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। Copper sulphate solution is acidic due to, copper sulphate solution में Cu plus copper sulphate है, ये आयोनाइज्ड होगा अपने पास copper plus two plus SO four minus two. Water के साथ हाइड्रोलिसिस में कौन पार्टिसिपेट करेगा, Cu plus two participate करेगा। Cu plus two H two O के साथ रिएक्ट करेगा और क्या बनाएगा, CuOH plus plus H plus, तो वाटर के साथ H2O के साथ कॉपर प्लस टू रिएक्ट करेगा, so it is known as cationic hydrolysis. इस हाइड्रोलिसिस को क्या बोल देंगे? Cationic hydrolysis. कौन सा आंसर हो जाएगा? सेकंड आंसर हो जाएगा। Dear students, next, in which solution solubility of AgCl is minimum? AgCl की सोल्यूबिलिटी मिनिमम होगी। डियर स्टूडेंट्स, हम जानते हैं कॉमन आयन इफेक्ट से सोल्यूबिलिटी क्या हो जाएगी? AgCl, Ag plus plus Cl minus. Common ion effect से सोल्यूबिलिटी क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। अपने पास अगर KCl solution है तो KCl solution से कॉमन आयन क्या मिलेगा? Cl minus, K plus plus Cl minus. Cl minus ion की जो कंसंट्रेशन आएगी 0.01 एम आएगी। अपने पास सेकंड ऑप्शन में AgNO3 है, AgNO3 से जो कॉमन आयन होगा वो क्या हो जाएगा? Ag plus, Ag plus common ion होगा plus NO3 minus, NO3 minus इसमें से कॉमन आयन की जो कंसंट्रेशन मिलेगी वो कितनी मिलेगी? 0.05। और थर्ड ऑप्शन अपने पास है, उसमें है SrCl2। SrCl2 में ये इस तरह से आयोनाइज्ड होगा Sr plus two plus two Cl minus. यहां से अपने पास जो Cl minus ion की कंसंट्रेशन आएगी वो 0.02 एम आएगी। डियर स्टूडेंट, सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन किसमें अवेलेबल हुई? कॉमन आयन की। Ag plus ion वाली कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा क्या हो जाएगी? अवेलेबल हो जाएगी। तो अवेलेबल हो जाएगी तो इसमें AgNO3 में सोल्यूबिलिटी सबसे ज्यादा कॉमन आयन इसी में लगेगा, तो सोल्यूबिलिटी इसमें क्या हो जाएगी? मिनिमम हो जाएगी। सेकंड आंसर हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। Dear student, 20 ml of 0.2 m NaOH added into the 50 ml 0.2 m CH3COH solution. The pH of solution will be pK of CH3COH 4.75. Dear students, NaOH अपने पास बेस हो गया, CH3COH, CH3COOH अपने पास एसिड हो गया। अगर ये रिएक्शन करते हैं CH3COONa plus किसका फॉर्मेशन करेंगे? H2O का फॉर्मेशन करेंगे। अगर स्टार्टिंग के मिली इक्विवेलेंट की बात करता हूं, स्टार्टिंग के मिली इक्विवेलेंट की बात करता हूं, तो इसके मिली इक्विवेलेंट कितने हो गए? 20 इंटू 0.2, इसके मिली इक्विवेलेंट कितने हो गए, 50 इंटू जीरो पॉइंट टू, ये स्टार्टिंग के इनके मिली इक्विवेलेंट हो गए। इसके कितने हो जाएँगे 4, इसके कितने हो जाएँगे 10, इसके कितने रहेंगे 0 और 0। एट फाइनल स्टेट में इसके मिली इक्विवेलेंट 0 हो जाएँगे, इसके 6 हो जाएँगे, इसके 4 हो जाएँगे और इसके 4 आ जाएँगे। डियर स्टूडेंट्स, अपने पास सॉल्यूशन में क्या रहेगा, सॉल्यूशन में एक तो वीक एसिड और इसी वीक एसिड का क्या हो गया, कॉन्जुगेटेड सॉल्ट। तो पीएच अपने पास क्या आ जाएगी, pH is equal to pK acidic buffer के लिए plus log salt upon salt upon acid हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, यहां से pH is equal to pK कितना हो गया, पीके अपने पास 4.75, ये हो गया 4.75 plus log 4 divided by 4 divided by 6। तो यहां से pH इक्वल टू अपने पास हो जाएगा, pH is equal to अपने पास हो जाएगा 4.75 माइनस 0.17। तो pH is equal to अपने पास हो जाएगा 4.58। तो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, ये वाला आंसर अपने पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay dear students, next, the solubility of CaF2 in H2 is 2 into 10 to power minus 4 mole per liter. The solubility product of CaF2 जो वाटर में आयोनाइज्ड होगा तो इस तरह से आयोनाइज्ड होगा, Ca plus 2 aqueous plus 2F minus aqueous. इसके लिए जो अपने पास सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट आएगा Ksp is equal to four S cube रहेगा, Ksp is equal to four S cube. तो Ksp is equal to 4 तो ये हो गया, S की वैल्यू कितनी है 2 into ten to power minus four होगी। इसका हम क्या कर देते हैं, क्यूब कर देते हैं। तो Ksp is equal to कितना हो जाएगा अपने पास 32, ये हो गया 8, 8 मल्टीप्लाई बाई 4, 32 into ten to power minus twelve, means अपने पास 3.2 into ten to power minus eleven हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो कौन सा आंसर हो गया, फर्स्ट वाला आंसर हो गया। Okay next, in the reaction NH3 plus H2, NH4 plus plus OH minus, which of the following set represent the Bronsted base? कौन से ब्रॉन्स्टेड बेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं? NH3 ने यहाँ पे H plus क्या किया है? NH3 से NH4, Bronsted base का मीनिंग जो H plus accept कर रहा है। NH3 ने H plus accept किया है तो किसका काम किया है यहाँ पे? बेस का काम किया है। अगर अपने पास NH4OH इस साइड में देखें तो OH माइनस आयन, OH माइनस आयन जब H plus ion का एक्सेप्ट करता है तो क्या बन जाता है? H2O बना होगा। तो OH माइनस आयन के एक्सेप्ट करने से H2O का फॉर्मेशन हो गया। तो इसमें कौन-कौन काम कर सकते हैं? NH3 और OH माइनस आयन ब्रॉन्स्टेड बेस का काम कर सकते हैं। Okay dear students, next discuss करते हैं। Aqueous solution of the strong acid having concentration of H plus ion 10 to power minus 8, pH of the solution, concentration 10 to power minus h. Dear students, very dilute solution है, very dilute solution, very dilute solution में जो वाटर वाले H plus है वो काउंट करने होते हैं। तो वाटर वाले टोटल H plus कितने हो जाएंगे? H plus is equal to अपने पास H plus of HCl and H plus of H2, H plus of H2। तो डियर स्टूडेंट्स, जब दोनों ये H plus count करते हैं तो H plus is equal to 10 to power minus eight और near about to 10 to power minus seven. तो यहां से अपने पास pH is equal to आती है 6.98 और 6.98 का मीनिंग हो गया 6 no 8 no, between the 7 and 8 no, between the 6 and 7। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। The dissociation constant of a base is 10 to power minus 5. The pH of its 0.1 m solution is, कोई भी बेस है BOH, इस BOH base का dissociation constant B plus plus OH minus Kb equal to अपने पास गिवन है 10 to power minus 5। यहां से पहले हम POH calculate कर सकते हैं। Concentration of OH minus ion is equal to हो जाएगी अपने पास concentration of OH minus under root Kb into C इसकी कंसंट्रेशन हो जाएगी। तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन अपने पास हो गई Kb 10 to power minus 5 and C is equal to 0.1 m, ये 0.1 m। तो यहां से POH equal to अपने पास आ गई 6, तो कितनी आ गई? 3 आ गई। तो pH कितनी हो जाएगी?
पीएच अपने पास 11 हो जाएगी। कौन सा आंसर हो जाएगा? फर्स्ट वाला इसका आंसर हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। Next 23, the buffer solution containing weak acid and its conjugated salt, the ratio of the concentration of salt to acid increases tenfold, the pH of solution will be. तो pH of solution will be, pH is equal to, जो एसिडिक बफर सॉल्यूशन होता है pH is equal to अपने पास होता है pK plus log, pK plus log salt upon pK plus log salt upon acid होता है। डियर स्टूडेंट्स, ये अगर आप 10 टाइम इंक्रीजेस कर देंगे, सॉल्ट की कंसंट्रेशन को 10 टाइम कर देते हैं, तो pH is equal to क्या आ जाएगी? पहले ये वन हो गया, वन था मान लेते हैं, वन वन था, इसको 10 टाइम कर देंगे तो pH is equal to क्या आ जाएगी? pH plus 1 हो जाएगी। तो pH कितनी इंक्रीज हो जाएगी? 1 इंक्रीज हो जाएगी, इंक्रीजेस बाई 1 हो जाती है, pH increases बाई 1 हो जाएगी। Okay dear students, next discuss करते हैं। pH of 0.005 m aqueous solution of sulfuric acid is approximately H2SO4 जो अपने पास डिसोसिएट होता है, H2SO4 dissociate होगा 2H plus plus SO4 minus two. अगर अपने पास कंसंट्रेशन ऑफ एसिड है वो 5 into ten to power minus three है, 5 into ten to power minus three M है, तो H plus ion की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी? Twice 2 into ten to power minus three, two into five into ten to power minus three, तो H plus ion की कंसंट्रेशन हो जाएगी अपने पास टेन टू पावर माइनस टू, तो pH ऑफ सॉल्यूशन अपने पास हो जाएगी, वो सॉल्यूशन हो जाएगी 2, तो pH of solution 2 means कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। The amount of the acetic acid in the 1 liter of its solution, alpha is equal to 2% and K is equal to 2 into 10 to power minus 5. Dear student, acetic acid के लिए K is equal to होता है C alpha square, तो K is equal to 10 to power minus 5, C is equal to calculate कर लेते हैं, अल्फा कितना दे रखा है 2 into 100 multiply two into hundred. Dear student, इसे सोल्व करें तो यहां से two into ten to power minus five है, तो टू से टू तो ये क्या हो जाएगा कैंसिल, तो C is equal to अपने पास आ जाएगी five into ten to power minus two. C is equal to five into ten to power minus two. Molarity तो means C S three C O H solution है, इसकी कंसंट्रेशन अपने पास कितनी आ गई two five into ten to power minus two हो जाएगी। तो यहां से molarity M is equal to W upon M W, और V कितना होना चाहिए, V litre होना चाहिए, लीटर होना चाहिए। तो M is equal to कितना है five into ten to power minus two, W calculate करना है, MW कितना हो गया sixty, volume of solution one litre, तो कितना हो जाएगा अपने पास W is equal to three gram. इसे सोल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा three gram, means second option अपने पास सिलेक्ट हो जाएगा। Okay dear students, next check करते हैं। Solubility of the Al2SO4 का होल थ्राइस गिवन is, अपने पास लिखा है Al2SO4 का होल थ्राइस। इसके लिए हम बात करते हैं तो ये आ गया two Al plus three plus three S O four minus two, three S O four minus two. इसके लिए जब आप केएसपी देते हैं तो केएसपी is equal to होता है one zero eight S five, ठीक है। सोली केएसपी अपने पास गिवन है, represent by the KSP, KSP के टर्म में देना है one zero eight S five, तो एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा केएसपी अपॉन वन जीरो एट की पावर वन बाई फाइव हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है, केएसपी अपॉन वन जीरो एट की power one by five. Okay dear students, next discuss करते हैं pH of salt of weak acid and strong base. pH of salt is weak acid and strong base. Salt of salt कैसा सॉल्ट लेना है, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट लेना है। इसके लिए अपने पास पीएच का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है pH is equal to one by two pKw plus P K plus log C, ये डायरेक्ट फॉर्मूला। पीकेडब्ल्यू कुछ नहीं गिवन तो रूम टेम्परेचर पर सेवन, तो पीएच का फॉर्मूला अपने पास आ जाएगा seven plus one by two PK plus log C, ये क्या आ जाएगा, फॉर्मूला आ जाएगा। कौन सा करेक्ट ऑप्शन है? सेकंड वाला ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। Okay dear students, next discuss करें। Which of the following metal sulphide has maximum solubility in water? Metal sulphide की सोल्यूबिलिटी, अगर इसकी सोल्यूबिलिटी S की बात करते हैं तो सारे के सारे मेटल सल्फाइड है, CDS, FeS, HgS, ZnS, इन सबके लिए Ksp is equal to S square है। तो इसकी सोल्यूबिलिटी नियर अबाउट हो जाएगी six into ten to power minus fifteen. इसकी सोल्यूबिलिटी हो जाएगी इलेवन का अंडररूट हो जाएगा अपने पास three point something into ten to power minus ten हो जाएगी। इसकी सोल्यूबिलिटी हो जाएगी, वो हो जाएगी अपने पास five point eight into ten to power minus twenty seven. इसकी सोल्यूबिलिटी हो जाएगी three point something into ten to power minus eleven. तो मैक्सिमम सोल्यूबिलिटी अपने पास किसकी आ रही है? एफ ई एस की सोल्यूबिलिटी मैक्सिमम आ रही है। Okay dear students, next discuss करते हैं। ओके देखना dear students, H F H two O K H three, H F के लिए एफ माइनस प्रोटॉन एक्सेप्ट करके एच एफ बना रहा है, means that those are H F acid और एफ माइनस बेस। ये क्या हो गया? एसिड हो गया, और ये क्या हो गया? कॉन्जुगेटेड बेस, कॉन्जुगेटेड बेस। और कॉन्जुगेटेड एसिड बेस के लिए अपने पास क्या होता है? K into K B equal to क्या होता है? के डब्ल्यू के इक्वल होता है। यहां से ये क्या हो गया अपने पास? के वन। के वन किसके इक्वल हो गया? के वन है वो किसके इक्वल हो गया? के के इक्वल हो गया। के टू अपने पास किसके इक्वल हो गया? के बी के इक्वल हो गया। तो हम क्या लिख सकते हैं? K one into K B equal to किसके इक्वल हो जाएगा? के डब्ल्यू के इक्वल हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है? K W is equal to K one into K two. कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन अपने पास हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं।
pH of 0.1 m of the following increasing in the order. pH का ऑर्डर बताना है। डियर स्टूडेंट्स, अपने पास सॉल्यूशन जैसे HCl है, एक अपने पास NH4Cl है, एक अपने पास NaCl है और एक अपने पास NaCl है। डियर स्टूडेंट्स, हम चेक करते हैं, HCl स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये कैसा सॉल्ट हो गया? वीक स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस का सॉल्ट हो गया। पीएच क्या हो जाएगी? लेस देन, पीएच क्या हो जाएगी? लेस देन 7 हो जाएगी। इस NaCl सॉल्यूशन की पीएच कितनी हो जाएगी? 7 हो जाएगी। इसकी पीएच क्या रहेगी? पीएच इज ग्रेटर देन क्या हो जाएगी? 7 हो जाएगी। तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में अगर बताना है तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? अपने पास फर्स्ट वाला ऑप्शन इंक्रीजिंग ऑर्डर का ऑप्शन ही बन रहा है। Okay dear students, next discuss करते हैं। pH of solution formed by the mixing of 40 ml 0.1 m HCl with 0.10 ml 0.45 m NaOH. Dear students, HCl strong acid है, HCl strong acid है, NaOH strong base है। स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस में एसिड के जो milli equivalent, milli equivalent of acid हो गए अपने पास NV, और मिली इक्विवेलेंट ऑफ बेस क्या हो गए? NV। तो एसिड के मिली इक्विवेलेंट 40 ml 0.1 m कितना हो गया? 4 मिली इक्विवेलेंट हो गए। ये अपने पास 10 ml 0.5 m, ये कितने हो गए? 4.5 मिली इक्विवेलेंट हो गए। रिमेनिंग मिली इक्विवेलेंट किसके हो गए? Remaining milli equivalent of, milli equivalent of base, remaining milli equivalent of base हो गए वो 0.5 हो गए। तो 0 इक्विवेलेंट इक्वल टू होता है एनवी, एनवी मिली इक्विवेलेंट है तो वॉल्यूम किसमें लिख देंगे? एमएल में लिख देंगे। 0.5 is equal to N into V. Total volume कितना हो गया? 40 और 10, 50 एमएल हो गया। ये अपने पास 50 एमएल, तो N is equal to 10 to power minus two आ गया। रिमेनिंग NaOH बेस के रहे तो pH is equal to pOH is equal to कितनी हो जाएगी? 2 हो जाएगी। तो pH is equal to कितनी हो जाएगी डियर स्टूडेंट्स? 12 हो जाएगी। तो pH अपने पास कितनी हो जाएगी? 12 अपने पास pH हो जाएगी। Okay dear students, next Degree of hydrolysis of N by hundred solution of KCN is K of HCN is this. Degree of hydrolysis KCN के लिए बात करते हैं तो KCN के लिए degree of hydrolysis K H is equal to अपने पास होता है C alpha square. Alpha is equal to अपने पास हो जाएगा के एच को हम क्या लिख सकते हैं, K W upon K A divided by C. यहां के डब्ल्यू हो गया अपने पास ten to power minus fourteen, अपने पास के की वैल्यू हो गई one point four into ten to power minus nine और ये हो गया ten to power minus two, ten to power minus two. इसे अपने कैंसिल आउट किया, नौ इलेवन, इलेवन से ये माइनस थ्री, ये अपने पास हो गया one seven point one into ten to power minus four का अंडर रूट। नियर अबाउट ये आ जाएगा अपने पास two point seven into ten to power minus two. ये क्या हो जाएगी इसकी डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस अल्फा हो जाएगी, तो two point seven into ten to power minus two हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। Zero point zero zero one N KOH solution has pH. pH KOH अपने पास स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है तो कंप्लीटली आयोनाइज्ड होगा, K plus plus OH minus. जो कंसंट्रेशन KOH की है वही किसकी रहेगी, OH माइनस आयन की। तो concentration of OH minus ion is equal to ten to power minus three. तो POH अपने पास यहाँ पे कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, और POH three होगी तो पीएच कितनी हो गई अपने पास, इलेवन। ओके, तो कौन सा आंसर हो जाएगा अपने पास, थर्ड आंसर हो जाएगा। Okay dear students, next, the concentration of CrO4 in a saturated solutions of silver chromate will be, silver chromate अपने पास सिल्वर क्रोमेट हो गया Ag2CrO4, silver chromate ionized होगा तो अपने पास क्या हो जाएगा, two Ag plus plus CrO4 minus two हो जाएगा, CrO4 minus two हो जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, इनिशियली ये डैश, ये जीरो और ये जीरो, इक्विलिब्रियम पे ये टू एस होगा और ये एस हो जाएगा। Concentration of CrO4 minus ion given है, means S is equal to कितना हो गया, S is equal to two into ten to power minus four हो गया। तो अपने पास Ksp is equal to कितना हो जाएगा, Ksp is equal to four S cube हो जाएगा, फोर एस क्यूब। तो Ksp is equal to four S की वैल्यू कितनी हो गई अपने पास, two into ten to power minus four, two into ten to power minus four का क्यूब, तो कितना हो जाएगा Ksp is equal to, ये आ जाएगा एट, एट और four thirty two, thirty two into ten to power minus twelve हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, thirty two into ten to power minus two, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन अपने पास हो जाएगा। Okay dear students, next, what is the molar solubility of Ag2CrO3 in 0.1 m Na2CO3? Ksp जो है four into ten to power, common ion effect से रिलेटेड क्वेश्चन है Ag2 पे। Ag2CO3 पे किसका कॉमन आयन रहेगा, CO3 minus two का। Ag2CO3 जो आयोनाइज्ड होगा इस तरह से आयोनाइज्ड होगा, two Ag plus plus CO3 minus two, common ion किसके कारण, Na2CO3, ये कंप्लीटली आयोनाइज्ड होगा, two Na plus plus CO3 minus two. Solubility common ion के कारण इसकी कितनी हो गई, टू एस डैश, और इसकी कितनी हो जाएगी, एस डैश। ये कितना आ जाएगा इनिशियली सी जीरो जीरो, ये कितना हो जाएगा टू सी, और ये कितना हो जाएगा सी हो जाएगा। Dear student, Ksp is equal to अपने पास रहेगा Ag प्लस आयन का स्क्वायर, Ag प्लस आयन का स्क्वायर और CO3 माइनस टू का क्या रहेगा ये, तो Ksp अपने पास हो जाएगा Ksp is equal to Ag plus कितना हो गया two S dash, two S dash का स्क्वायर और CO3 कितना हो गया S dash plus C, S dash plus C, high power जो आती है वो इसी के कारण आती है। तो Ksp is equal to क्या हो जाएगा फोर एस डैश का स्क्वायर इंटू सी। Ksp कितना हो गया four into ten to power minus thirteen और ये हो गया फोर एस डैश का स्क्वायर इंटू सी कितना हो गया जीरो पॉइंट वन, ये सी हो गया जीरो पॉइंट वन। फोर से फोर कैंसिल हो गया, ये ten to power minus one से ten to power minus twelve, तो S is equal to ten to power minus six हो जाएगा। तो मोलर सॉल्युबिलिटी कितनी हो जाएगी, ten to power minus six हो जाएगी, ten to power minus six हो जाएगी। Okay dear students, next discuss करते हैं।
What is the molar solubility of FeOH का whole twice at pH 13? Molar solubility की बात करते हैं, FeOH का होल ट्वाइस, FeOH के होल ट्वाइस में जितनी कंसंट्रेशन Fe plus two ion की होगी वही क्या हो जाएगी, two OH minus, molar solubility हो जाएगी। तो Q is equal to अपने पास Fe plus two और क्या हो जाएगा OH माइनस आयन का स्क्वायर, और Q is equal to क्या है, KSP, KSP बोल सकता हूं Q को, तो क्या हो जाएगा अपने पास eight into ten to power minus sixteen, eight into ten to power minus sixteen is equal to Fe plus two हम जितना कैलकुलेट कर लेते हैं Fe plus two, और ये अपने पास OH माइनस पीएच कितनी है 13, पीएच 13 है तो पीओएच कितनी हो गई 1 हो गई, और OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन ten to power minus one हो जाएगी, तो ten to power minus one का स्क्वायर, तो अपने पास Fe plus two ion, Fe plus two के बराबर ही तो क्या होगी सॉल्युबिलिटी होगी, ये हो जाएगी अपने पास eight into ten to power minus twelve. कौन सा ऑप्शन है eight into ten to power minus fourteen, sorry eight into ten to power minus fourteen हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन है, जो कि क्या हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Okay dear students, next check करते हैं। Ionic product of water will increases. Ionic product of water H2O है, ionic product of H2O means H3O plus plus OH minus. Ionic product of, ionic product Kw equilibrium constant है, किससे अफेक्टेड नहीं होता है, एडिशन ऑफ H plus, किससे अफेक्टेड नहीं होता है, ये एंडोथर्मिक प्रोसेस होता है। एंडोथर्मिक प्रोसेस में टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो K की वैल्यू क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगा। तो टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो क्या हो जाएगा, आयोनिक प्रोडक्ट इंक्रीज हो जाएगा। तो increase in temperature, temperature increase कर देंगे तो ionic product of water increase हो जाएगा। Okay dear students, the pH of 0.02 हम ammonia solution. Dear students, ammonia solution basic solution हो गया, तो बेस के लिए अपने पास पीएच कैलकुलेट करनी है। तो अपने पास कंसंट्रेशन जो ऑफ OH माइनस आयन आती है, ये आती है अपने पास C अल्फा। तो concentration of OH minus ion is equal to हो गया, C की वैल्यू कितनी है 0.2, 2 into ten to power minus two, और अल्फा कितना हो गया, 5% हो गया। 5 इंटू टेन डिवाइडेड बाई 100, ये कितना हो गया अपने पास, OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन होगी वो ten to power minus three होगी। तो pOH ten to power minus four, ten से cancel ten to power minus three, तो पीओएच अपने पास कितनी हो जाएगी, 3 हो जाएगी, और पीएच अपने पास कितनी हो जाएगी, 11 हो जाएगी। कौन सा ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है डियर स्टूडेंट्स? सेकंड ऑप्शन है वो कैसा करेक्ट ऑप्शन हो गया। Okay dear students, next discuss करते हैं। An aqueous solution, if concentration of H plus ion is 10 to power minus 6 m, concentration of OH minus ion will be. Dear students, कोई भी aqueous solution में H plus और OH minus ion की कंसंट्रेशन का जो प्रोडक्ट होता है वो Kw के इक्वल होता है। तो H plus और OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन का जो प्रोडक्ट हो गया वो 10 टू पावर माइनस फोर्टीन हो जाएगा। H plus कितना है, 10 टू पावर माइनस सिक्स, तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन कैलकुलेट करनी है 10 टू पावर माइनस फोर्टीन कितना हो जाएगा, H OH माइनस आयन की concentration 10 to power minus eight M हो जाएगी। तो कितनी हो जाएगी, 10 टू पावर माइनस एट एम हो जाएगी। Okay dear students, next, which of the following act as a buffer solution? Buffer solution, buffer solution मतलब एसिडिक बफर सॉल्यूशन के लिए तो क्या होना चाहिए, वीक एसिड और इसी का कॉन्जुगेटेड सॉल्ट, और बेसिक बफर के लिए क्या होना चाहिए, वीक एसिड और उसी का कॉन्जुगेटेड। HCN और NaCl conjugated नहीं है, Na2S acidic buffer solution का काम करेगा, इसी का कॉन्जुगेटेड हो गया। HCl नहीं हो सकता, HNO3 नहीं हो सकता, HS minus, HS minus और S minus two किसका काम करेंगे, एसिडिक बफर सॉल्यूशन का काम करेंगे। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, ये आपके पास बायोकेम डीटीएस का फिफ्थ पेपर सोल्व होता है। तो मैं, मैं उम्मीद करता हूं आप Best कर रहे होंगे। जे जे CLC.